Good morning everyone, a very good morning to all of you बच्चों। We are back, we are live in Lakshya batch 2.0 analog electronics. और अब तक बेटा आपने डायोड का बेसिक बहुत अच्छे से कवर कर लिया है, आप लोगों ने डायोड का फंक्शन देख लिया है, कैसे कंस्ट्रक्शन होती है, कैसे वर्किंग होती है, क्या फॉरवर्ड होता है, क्या रिवर्स होता है, क्या ब्रेकडाउन होता है। और आपने साथ-साथ देखा बेटा ओपन सर्किट टेस्ट और शॉर्ट सर्किट टेस्ट, जिसकी मदद से आपने देखा डायोड जब किसी सर्किट में लगा है तो कैसे हम जज करते हैं डायोड की वर्किंग कंडीशन और कैसे उस सर्किट को सॉल्व करते हैं। और मैंने आपको ये सारे असाइनमेंट भी जो दिए थे वो सॉल्व करा दिए हैं ऑलरेडी। तो आज जो है ना हम लोग डायोड का एप्लीकेशन स्टार्ट कर रहे हैं। अब आप देखोगे डायोड का प्रैक्टिकल यूज क्या होता है, कौन से ऐसे सर्किट्स होते हैं जहां पे कि डायोड यूज किया जाता है और वो सर्किट्स कैसे काम करते हैं, ये आज के इस लेक्चर में होगा। आज के लेक्चर में पहली एप्लीकेशन का आगाज होने वाला है, दैट इज द clippers. तो आई होप कि आप सभी लोग रेडी हो, आप सभी लोग open circuit test, short circuit test अच्छे से तैयार कर लिए हो, क्योंकि बेटा ये टॉपिक भी मैं उसी की मदद से कराने वाला हूं। आपको मेरे लेक्चर्स में एटलीस्ट ये दिखने वाला है कि एक फंडामेंटल से आप लोग किस हद तक चीजें बिल्ड कर सकते हो, ठीक है। और इससे पहले कि मैं शुरू करूं, मैं आपको एक चीज और बता दूं बच्चों कि आज लास्ट डे है ये 20% ऑफ का, तो आपको unacademy सब्सक्रिप्शन पे 20% ऑफ मिल रहा है। आज थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त है, लास्ट डे है, प्लस लो या आइकॉनिक दोनों पे ही है 20% ऑफ। कोड आप जानते हो बेटा ANKITESE, ठीक है, ANKITESE। चलिए शुरू किया जाए, फिर शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। तो बेटा सबसे पहली बात होती है कि क्लिपर होता क्या है। क्लिपर का मतलब यह होता है जो कि वेवफॉर्म को क्लिप कर दे, काट दे किसी एक पर्टिकुलर लेवल के ऊपर या एक पर्टिकुलर लेवल के नीचे। जिस लेवल के ऊपर या जिस लेवल के नीचे से आपको वेवफॉर्म कट करनी है, that is called as the reference value. आप उसको क्या कहते हो बेटा? Reference value. जैसे मान लो मैंने एक ऐसा सर्किट बनाया जो कि 5 वोल्ट के ऊपर की सारी वेवफॉर्म कट कर देता है, यानी 5 वोल्ट के ऊपर की वेवफॉर्म को डिलीट कर देता है, तो that sort of a circuit will be called as a clipper. अब जैसे देखो यार, हाफ वेव रेक्टिफायर है, तो हाफ वेव रेक्टिफायर खुद में भी एक क्लिपर है। क्यों क्लिपर है? क्योंकि बेटा हाफ वेव रेक्टिफायर वेवफॉर्म के नेगेटिव पार्ट को, ठीक है, वेवफॉर्म के नेगेटिव पार्ट को क्लिप कर देता है, वेवफॉर्म के नेगेटिव पार्ट को कट कर देता है। That is what happens in a half wave rectifier. समझ में आ गई बात?
बात समझ में आ गई? और देखो clippers क्या करते हैं ना, वोल्टेज को लिमिट कर देते हैं। लिमिट कैसे कर देते हैं? जैसे अभी मैंने बोला कि पांच वोल्ट के ऊपर की सारी वेवफॉर्म डिलीट कर दो, तो आपके पास बेटा जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसमें आपके पास values will be below five volt. तो आपने क्या कर दिया, आपने लिमिट कर दिया, आपने वेवफॉर्म को रोक दिया, that it can not go above the five volt, that it can not go above the five volt. तो आपने यहां पे वेवफॉर्म को लिमिट कर दिया, उसकी एक अपर लिमिट सेट कर दी। बट ऐसा मत सोचना कि क्लिपर हमेशा सिर्फ अपर लिमिट सेट करता है, क्लिपर लोअर लिमिट भी सेट कर सकता है। मतलब मैं एक ऐसा भी क्लिपर बना सकता हूं जहां पे मैं ये बोलूं कि फाइनल आउटपुट का जो ग्राफ है वो माइनस टेन वोल्ट के नीचे नहीं जा सकता। अगर मैं ऐसा बोलूं कि फाइनल आउटपुट का जो ग्राफ है वो माइनस टेन वोल्ट के नीचे नहीं जा सकता, तो आपने वहां पे लोअर लिमिट फिक्स कर दी। तो आप दोनों तरह से लिमिट फिक्स कर सकते हो बेटा, अपर लिमिट भी और लोअर लिमिट भी। अब एक क्लिपर बनाने के लिए हमें सर्किट के कौन-कौन से एलिमेंट चाहिए होते हैं बेटा? एक बैटरी, एक डायोड, एक रेजिस्टेंस। ये बैटरी जो होती है ना, ये रेफरेंस वोल्टेज सेट करने के काम में आती है। किस काम में आती है? Reference voltage. जैसे मैंने बोला ना फाइव वोल्ट का एक लेवल समझाया, एक माइनस टेन का समझाया, तो ये जो फाइव और माइनस टेन है ये किसके बेसिस पे डिसाइड होते हैं? बैटरी के बेसिस पे। भाई डायोड का सर्किट है, डायोड तो लगेगा ही, रेजिस्टेंस किस लिए लग रहा है? For taking the output. Output आपका रेजिस्टेंस से आएगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको तीन एलिमेंट कंपलसरी हैं। और चौथा चीज जो है वो है इनपुट। जिस इनपुट वेवफॉर्म को आप क्लिप करना चाहते हो, जिस इनपुट वेवफॉर्म को आप काटना चाहते हो, वो इनपुट वेवफॉर्म भी आपको लगानी पड़ेगी। अच्छा, दूसरी बात और बेटा, अगर आपको मान लो रेफरेंस वोल्टेज जीरो चाहिए, जैसे रेक्टिफायर होता है ना, जीरो के नीचे की सारी वैल्यूज को कट कर देता है, तो आपको बैटरी लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप बैटरी दोगे ही नहीं तो आपकी reference value by default zero हो जाती है। लेकिन अगर आप बैटरी देते हो तो आप उससे रेफरेंस वैल्यू को सेट कर सकते हो। अभी आप ये आगे आने वाले स्लाइड्स में, आगे आने वाले कॉन्सेप्ट्स में देखोगे। बात समझ आ गई? तो दो चीजें तो देखो कंपलसरी है, डायोड और रेजिस्टेंस। अगर आपको रेफरेंस नॉन जीरो चाहिए तब आपको बैटरी लगानी पड़ेगी। और इसके अलावा एक इनपुट और होगा जिस वेवफॉर्म को हमें क्लिप करना है, जिस वेवफॉर्म को हमें मॉडिफाई करना है। बात समझ में आ गई यहां तक भाई? रूपांकर बेटा सारे लेक्चर्स के पीडीएफ अपलोडेड है, कम्युनिटी पे जाकर के देखो। मेरे ख्याल से आप लोग यार चेक नहीं करते हो, मतलब यहां पे लिखने से पहले ना, चैट में लिखने से पहले एक बार कम्युनिटी पे जाके चेक किया करो, क्योंकि मुझे तो याद है मैंने यार असाइनमेंट तक अपलोड किया है। छह लेक्चर हुए हैं, छह के छह पीडीएफ डाले गए हैं। और एक बच्चा बोल रहा है कि भाई पीएन जंक्शन का पार्ट वन नहीं मिल रहा है। बेटा पीएन जंक्शन का पार्ट वन एनालॉग की प्लेलिस्ट में जाके चेक करो, छह के छह लेक्चर वहां पे अपलोडेड है, कल ही मैंने चेक किया है। ढूंढने की जरूरत क्या है जब प्लेलिस्ट बना के दे दिया हूं।
ठीक है, लेकिन ये ध्यान रखना आज रात को पिछले सारे लेक्चर प्राइवेट हो जाएंगे, आज रात को या फिर कल सुबह में, इसीलिए अगर किसी का कोई भी लेक्चर छूटा है तो उसको आज निपटा लो भाई, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ना हमारे साथ लेट जुड़े हैं, इसीलिए मैंने क्या है कि दो दिन के लिए सारे लेक्चर पब्लिक कर दिए कि छूटा है तो कवर अप कर लो, ताकि फिर आप हमारे साथ लाइव कंटिन्यू कर पाओ, ठीक है। <clears throat> चलो आगे चलें। अब देखो clippers को कैसे क्लासिफाई करते हैं, clippers को कैसे क्लासिफाई करते हैं, single level clipper, two level clipper. Single level clipper में दो होते हैं, सीरीज और शंट। सीरीज और शंट में भी पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चीजें आती हैं। अब ये कह रहे हैं भाई इनको मिला नहीं है, जस्ट अ मिनट मैं आपको दिखा देता हूं। हम्म, देखो भैया यूट्यूब पे हम गए, ठीक है, हमने यहां पे kreatryx डाला, लो जी kreatryx डाल दिया, ठीक है। kreatryx पे गए, प्लेलिस्ट में गए, ये रही एनालॉग की प्लेलिस्ट, व्यू फुल प्लेलिस्ट, ये तो रहा भाई। Basics of semiconductor, basics of PN junction part one, basics of PN junction part two, open circuit, short circuit test, assignment discussion. अब बताओ कहां गायब है? बिना चेक किए ऐसे ही बोलते हो, सारे लेक्चर तो पढ़े हैं भाई, यही तो दिक्कत है ना, तुम लोग चेक करोगे नहीं, कंप्लेन करने पहले आ जाओगे, ये चीज नहीं मिला, वो नहीं मिला, ये नहीं है, वो नहीं है, सब कुछ है, ठीक है भाई। तो ये आपके clippers के क्लासिफिकेशन होते हैं, सीरी सिंगल लेवल क्लिपर और टू लेवल क्लिपर। और सिंगल लेवल क्लिपर के अंदर आपके दो होते हैं, सीरीज और शंट। सीरीज और शंट में भी पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। तो हम लोग सिंगल लेवल क्लिपर से स्टार्ट करेंगे, फिर बाद में टू लेवल क्लिपर पे जाएंगे। टू लेवल क्लिपर का मतलब है जहां पे दो रेफरेंस वैल्यूज होंगी। जैसे मैं ये बोल दूं कि वोल्टेज फाइव वोल्ट के ऊपर भी ना जा पाए और माइनस टेन के नीचे भी ना जा पाए, तो मैंने दो लेवल सेट कर दिए, फाइव और माइनस टेन। तो फाइव और माइनस टेन का अगर आपने लेवल सेट कर दिया तो that is a two level clipper, that is a two level clipper. समझ में आ गई बात? अब ये कह रहे हैं सर असाइनमेंट का पीडीएफ नहीं मिला, एक मिनट रुक जाओ।
हाँ, असाइनमेंट का पीडीएफ नहीं गया हुआ है, शायद अपलोड में एरर आ गया है। लो मैं अभी डाल दे रहा हूँ। असाइनमेंट में वैसे भी कोई नए क्वेश्चंस तो थे नहीं भाई, ठीक है, थे तो सारे पुराने ही। चलो अब मेरे भाई डिस्टर्ब करोगे बार बार तो मैं चैट ऑफ कर दूंगा सेटिंग में जाके, ठीक है, फिर चैट नहीं कर पाओगे। और गितेन बेटा इस चैनल पे अग्नि बैच पड़ा है जिससे एचपीसीएल का पूरा रिवीजन हो जाएगा, उसके लिए अलग से कुछ कराने की जरूरत है नहीं एचपीसीएल के लिए। दूसरी बात, एचपीसीएल की तैयारी करने वाले बच्चे भी बहुत ही कम है, एचपीसीएल में कोई बहुत ज्यादा स्टूडेंट इंटरेस्टेड है भी नहीं, ठीक है। चलो हाँ जी, सबसे पहले आ रहे हैं series negative clipper. Series negative clipper का मतलब यह होता है बेटा कि डायोड जो है ना सीरीज में लगा है, देख रहे हो, डायोड सीरीज में लगा है। और दूसरी बात यह होती है कि डायोड जो है ना आपका नेगेटिव साइकिल को क्लिप कर रहा है, नेगेटिव पार्ट को वेवफॉर्म के काटेगा, that is the series negative clipper. तो सीरीज नेगेटिव क्लिपर का क्या मतलब है कि diode is connected in series with the supply, और नेगेटिव क्लिपर का मतलब है clips the negative part of waveform, clips the negative part of waveform. अब यहां पे ना आइडियल डायोड मान के चलिएगा, जितना भी एनालिसिस कर रहे हैं आइडियल डायोड मान के करेंगे। अब देखो ये डायोड लगा है, अब डायोड के एनोड से लगा है सप्लाई का पॉजिटिव और डायोड के कैथोड से लगा है नेगेटिव, डायोड के कैथोड से लगा है नेगेटिव। अब मैं क्या बोलूंगा बच्चों कि अगर ये VI पॉजिटिव है, अगर ये VI पॉजिटिव है तो ये पोलैरिटी सही है, समझ रहे हो। जैसे इसी पोलैरिटी में मैं माइनस फाइव वोल्ट लिख दूं, यानी पोलैरिटी उल्टी है। तो आपने अब ये बोला अगर VI पॉजिटिव है तो ये पोलैरिटी सही है, अगर VI पॉजिटिव है तो ये पोलैरिटी सही है, जिस कारण से diode will be forward biased. आपने देखो ये क्या लिखा है, diode is forward biased when VI is greater than zero. अब डायोड अगर फॉरवर्ड बायस हो गया मेरे बच्चों तो डायोड को आप क्या मान लोगे, शॉर्टेड मान लोगे। डायोड अगर शॉर्ट सर्किट हो गया तो V naught will come out to be equal to VI. V naught जो है ना VI के बराबर आ जाएगा। बात क्लियर है। अब इसके बाद अगर VI नेगेटिव है, VI नेगेटिव का मतलब है इसकी पोलैरिटी को पलट दो। इसकी पोलैरिटी को पलटने का मतलब इधर नेगेटिव और इधर पॉजिटिव।
अगर VI नेगेटिव है तो इसकी पोलैरिटी रिवर्स कर दो, तो इधर नेगेटिव आ जाएगा और इधर से पॉजिटिव आ जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो डायोड हो जाएगा रिवर्स बायस, तो diode is reverse bias when VI equal to zero. ऐसी सिचुएशन में बेटा आप डायोड को कर देंगे ओपन सर्किट। क्या कर देंगे? Open circuit. ओपन सर्किट करते ही मेरे बच्चों ये जो करंट है, करंट, करंट आ जाएगा जीरो, करंट आ जाएगा जीरो, जिस कारण से रेजिस्टेंस की वोल्टेज भी आ गई जीरो। तो पॉजिटिव साइकिल में जब VI पॉजिटिव था तब आउटपुट आ रहा था इनपुट के बराबर, और जब VI नेगेटिव हुआ तो आउटपुट आ गया जीरो। बात समझ में आ रही है? हाँ जी, तो ये हाफ वेव रेक्टिफायर जैसा ही हुआ, बिल्कुल सही बात है मंथन। तो यही मैंने लिखवाया था, half wave rectifier is also a clipper. अब देखो यार, clippers के अंदर ना एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, that is the transfer characteristic. ये ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है? ये ग्राफ होता है जो V naught versus VI के बीच में बनाया जाता है। अब देखो VI लिया जाता है एक्स एक्सिस पे, तो VI पॉजिटिव होने का मतलब राइट हाफ, VI नेगेटिव होने का मतलब लेफ्ट हाफ, ठीक है। तो VI जो पॉजिटिव है ना वो राइट हाफ का है, और VI जो नेगेटिव है, VI जो नेगेटिव है वो लेफ्ट हाफ है। अब आपने बोला बेटा जब VI पॉजिटिव होगा तो V naught equal to VI, यानी Y बराबर X। Y बराबर X क्या होता है? एक स्ट्रेट लाइन होती है जिसका कि स्लोप होता है वन। Y बराबर X is a straight line of slope equal to one, ठीक है, V naught equal to VI। और ये देखो जब डायोड रिवर्स बायस है, VI जब नेगेटिव है तो डायोड ओपन है, तो V naught will be zero, V naught will be zero. तो ये आया, तो ये कैरेक्टरिस्टिक क्लियर हुई कि जब आपका VI नेगेटिव है तो V naught जीरो आ रहा है, जब VI पॉजिटिव है तो V naught is equal to VI। अगर आप चाहो तो VI को एक साइनोसोइडल वेवफॉर्म भी बना सकते हो, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हो कि VI का पहले ग्राफ बना लिया जाए, कि आप ऐसा बोल दो देखो आप ये बोल दो कि VI is a sinusoidal waveform. ये जो ग्राफ मैं बना रहा हूं ना, ये टाइम के अगेंस्ट बना रहा हूं। मैंने VI की एक वेवफॉर्म आपको दे दी अगेंस्ट टाइम। अब मैं क्या बोलता हूं बेटा कि अगर V naught की वेवफॉर्म देखनी है तो VI जब पॉजिटिव है तब आपका V naught आएगा सेम एज VI, और जब VI negative है तब V naught आएगा जीरो, तब आपका V naught आएगा जीरो। तो देखो ये पॉजिटिव साइकिल में तो सेम एज VI, जब VI negative हुआ जीरो के नीचे गया तो जीरो, फिर पॉजिटिव साइकिल में सेम एज VI। तो ये आपका पहला क्लिपर होता है, that is the series negative clipper, ठीक है, सीरीज नेगेटिव क्लिपर। तो यहां पे डायोड सीरीज में लगा है और उसके नेगेटिव वेवफॉर्म को क्लिप कर दिया गया है। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? हाँ, क्लियर है ना? अब देखो ये पहला एग्जाम्पल हमें अच्छे से क्लियर हो गया। अब हम बाकी एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। अगला एग्जाम्पल लेता हूं, positive bias series negative clipper. यहां पे नेगेटिव लगा लो। अब मैंने देखो क्या चेंज किया, अब मैंने एक बैटरी लगा दी, एक रेफरेंस वोल्टेज लगा दिया। मैंने बोला था ना बैटरी क्यों लगाई जाती है, to set up the reference, कि आपको कितनी वोल्टेज के ऊपर या नीचे क्लिपिंग करनी है। तो ये जो है आपका ये रेफरेंस हो गया। अब देखो आपको मैं बेसिक से ही कराऊंगा। मान लो मैं कहता हूं यहां यूज करिए ओपन सर्किट टेस्ट, तो आपने डायोड को क्या कर दिया, ओपन कर दिया भाई। ये हो गई डायोड की वोल्टेज VD, ठीक है, VD हो गई। अब आप यहां पे देखिए बेटा, ध्यान से अगर देखें तो यहां पे करंट तो जा नहीं सकता क्योंकि ओपन सर्किट है ना रास्ता, तो करंट आपका जीरो आने वाला है। अगर आपका करंट जीरो आने वाला है तो रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो वोल्टेज है that will also come out to be zero, that will also come out to be zero. तो यानी यहां पे V naught क्या होगा, V naught will come out to be VR, V naught will come out to be VR. तो डायोड का वोल्टेज क्या होगा, अगर आप केवीएल लगाते हो बंधु, अगर आप इस टाइप से केवीएल लगाते हो यहां पे, तो आप कहेंगे V I minus V D minus zero minus V R is zero, तो वी डी आ गया इनपुट माइनस रेफरेंस, करेक्ट। अब आपको क्या पता है बेटा कि डायोड रिवर्स बायस होगा अगर उसका वोल्टेज नेगेटिव आ गया, ठीक है। डायोड आपका रिवर्स बायस ही रहेगा अगर उसका वोल्टेज नेगेटिव आ गया, यानी VI less than VR। अगर इनपुट वोल्टेज VR से छोटा है तो सब्ट्रैक्शन नेगेटिव आएगा, ठीक है। और diode will become forward bias अगर VD पॉजिटिव है, VD पॉजिटिव है तो VI must be greater than VR, ठीक है जी। अब देखो इसी बेसिस पे यहां पे ना दो केसेस कर लेते हैं। केस वन, आप बोल रहे हो VI लेस देन VR। अभी आपने दिखाया यहां पे कि डायोड आपका रिवर्स बायस है, और जब आपका डायोड रिवर्स बायस है तो it is behaving like open circuit. और इसमें आपने लिखा भी कि V naught आता है VR, क्योंकि रेजिस्टेंस का वोल्टेज जीरो हो जाता है तो V naught is equal to VR, V naught is equal to VR। Case two, VI greater than VR। अब आपने बोला इसमें डायोड फॉरवर्ड बायस होगा तो हम डायोड को कर देंगे शॉर्ट सर्किट। अब देखो जरा डायोड को जब आप शॉर्ट सर्किट करते हो तो कैसा सर्किट बनता है। ये VI है, ये बन गया। अब देखो जब डायोड शॉर्ट हो गया ना तो सप्लाई की सारी वोल्टेज आउटपुट के अक्रॉस आ जाएगी, है ना, पैरेलल कनेक्शन हो गया ना, तो V naught will become equal to VI। Clear? V naught will become equal to VI। अब इस लॉजिक से अगर मैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक बनाने जाऊं, इस लॉजिक से अगर मैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक बनाने जाता हूं मेरे भाई, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, V naught VI, ठीक है। अब VI का जो थ्रेशोल्ड लिखा है that is VR। VI पे थ्रेशोल्ड कितना लिखा है? VR। अगर VI VR से नीचे है तो आउटपुट कितना आ रहा है? VR। आउटपुट कितना आ रहा है? VR। तो देखो मैं एक काम करता हूं, एक VR का लेवल ऐसे बना देता हूं आउटपुट में भी, और ऐसा ही लेवल मैं बना देता हूं इनपुट में भी, ठीक है जी। अब देखिए जी, हम क्या बोल रहे हैं कि ये वी आर है और ये भी वी आर है। अब हम ये कह रहे हैं कि जब वी आई वी आर से छोटा है, when VI is less than VR, यानी वी आर से लेफ्ट है, तो वी नॉट आ रहा है वी आर के बराबर, तो वी नॉट जो है ना कांस्टेंट आ रहा है वी आर के बराबर। लो जी, ये वी नॉट मेरा कांस्टेंट आ गया, ठीक है, वी आर के बराबर। अब मैं कह रहा हूं जब वी आई वी आर से बड़ा है, जब इधर जाओगे यानी VI greater than VR है, तो एक स्ट्रेट लाइन आ रही है V naught equal to VI, तो एक स्ट्रेट लाइन आ रही है ऑफ स्लोप 1। जब आउटपुट और इनपुट बराबर हो गए, y और x बराबर हो गए, तो एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगी जिसका कि स्लोप होगा 1। तो देखो मैं यहां पे एक स्ट्रेट लाइन बना देता हूं ऐसे, जिसका स्लोप है 1। समझ में आया? बोलो जल्दी से, सबको क्लियर हुआ ये ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक? सर आपको कैसे पता ये इसी पॉइंट से शुरू होगी? बेटा ये इसी पॉइंट से इसलिए शुरू हो रही है क्योंकि वी आर पे स्लोप 1 के हिसाब से आउटपुट भी क्या आ रहा है, वी आर। जब y इक्वल टू एक्स कह रहे हो ना, V naught equal to VI, तो जब वी आई की वैल्यू वी आर होगी तो वी नॉट भी वी आर होगा, तो इसी पॉइंट से हो जाएगा वी आर कॉमा वी आर से, वी आर कॉमा वी आर से। ये बात क्लियर हो गई। अब अगर आप ऐसा लो कि इनपुट को एक साइनोसोइडल मान लो, इनपुट अगर आप एक साइनोसोइड ले लें, मैं आपको वेवफॉर्म बना के दिखा रहा हूं ताकि आपको समझ आए कि क्लिपिंग कैसे हो रही है। यहां पे आपको एक्चुअली क्लिपर का फील आएगा एकदम, ठीक है। अब ये देखो मैं साइन की साइकिल्स बनाऊंगा, हाफ साइकिल, उसी का मैं विड्थ ले रहा हूं, ये, ये एक और हाफ साइकिल, और इतने में आ जाएगी एक और हाफ साइकिल। ये ना मैं उसके एम्पलीट्यूड को मान लिया, ये जो हॉरिजॉन्टल येलो लाइंस बना रहा हूं, orange lines, this is the amplitude, ठीक है। अब देखो सप्लाई जो है वो प्योरली साइनोसोइडल वेव ले लो, लेने को आप ट्रायंगल या स्क्वायर भी ले सकते हो भाई, ऐसा मत सोचना कि साइनोसोइड ही लेना है। ये बना लिया।
ये मेरी सप्लाई हो गई। सप्लाई किसी भी शेप की हो सकती है, नॉट नेसेसरीली साइनोसोइडल। अब वो तो साइनोसोइडल से पाला ज्यादा पड़ता है अपना, तो अपन साइनोसोइडल मान लेते हैं। अब आपने एक रेफरेंस वोल्टेज बनाई भाई, रेफरेंस वोल्टेज आपने ये बना ली। रेफरेंस वोल्टेज ना पीक से कम रखना, वरना इनपुट कभी उसे क्रॉस ही नहीं कर पाएगा। ये आपने रेफरेंस बनाई। अब रेफरेंस के हिसाब से बेटा आपने जो है ना इंटरसेक्शन नीचे प्लॉट कर लिए, ठीक है, ये इंटरसेक्शंस आ गए ना, देख रहे हो जहां जहां ये पिंक कर्व को इंटरसेक्ट कर रहा है, समझ आ रहा है ना सबको, ये इंटरसेक्शन में नीचे तक ले आया। अब मैं क्या बोल रहा हूं, देखो लाइट कलर से पहले एक साइनोसोइडल ग्राफ मैं बना लेता हूं कि ये मेरा ग्राफ होता इस टाइप से। अब हमें आउटपुट में क्या मिल रहा है, हम ये कह रहे हैं जब इनपुट बेटा वीआर से ज्यादा होगा, जब इनपुट वीआर से ज्यादा होगा तो आउटपुट इनपुट के जैसा होगा। जब इनपुट वीआर से ज्यादा होगा तो आउटपुट जो है इनपुट के जैसा ही होगा, ठीक है। ये वीआर है आपका। जब इनपुट वीआर से ज्यादा होगा तो आउटपुट इनपुट के जैसा ही होगा। तो देखो जब जब आप वीआर के ऊपर गए आउटपुट आपका इनपुट के जैसा ही आया। और क्या बोल रहा है, जब वीआर के नीचे जाओगे, जब वीआर के नीचे जाओगे तो आउटपुट वीआर ही आएगा। जब आप वीआर के नीचे जाओगे यानी पिंक वाली लाइन के नीचे जाओगे तो output will come out to be VR, ऐसा बोल रहा है भाई। अच्छा जी, तो देखो output will come out to be VR. तो आप एक तरह से ये कह सकते हो बेटा कि वीआर के नीचे की वेवफॉर्म आपने डिलीट कर दी है। आप समझे बात को, आपने वीआर से नीचे की वेवफॉर्म डिलीट कर दी है। अब आपका जो ग्राफ है वो वीआर या वीआर से ऊपर ही रहेगा, वीआर या फिर वीआर से ऊपर ही रहने वाला है। समझ में आ गया? अब क्लिपर का सिग्निफिकेंस समझ आया कि वीआर से नीचे का जो पूरा ग्राफ था, देखो ये जो पूरा येलो वाला ग्राफ था ये क्लिप कर दिया गया है, ये डिलीट कर दिया गया है। तो अब जो आपके पास आउटपुट आएगा that will always stay above VR, ठीक है, that will always stay above VR. Negative clipper जब हम बोलते हैं ना, तो नेगेटिव क्लिपर का सिग्निफिकेंस होता है किसी एक वैल्यू के नीचे का ग्राफ क्लिप करना। जैसे यहां वीआर से नीचे का ग्राफ क्लिप किया तो when you clip the waveform below a certain value that is your negative clipper.
ठीक है, पॉजिटिव बायस इसलिए बोला वर्तिका क्योंकि ये रेफरेंस वैल्यू पॉजिटिव ली है। ठीक है, रेफरेंस वैल्यू पॉजिटिव ली है। अब देखो मैंने यहां पे क्या किया, मैंने ये जो रेफरेंस वोल्टेज थी बेटा इसका पोलैरिटी बदल दिया, मैंने रेफरेंस वोल्टेज का पोलैरिटी बदल दिया। तो अब मैं इसे बोलूंगा नेगेटिव बायस। नेगेटिव बायस क्यों? Because I have reverse the polarity of the reference. ठीक है, polarity of reference voltage is reversed. ठीक है जी। अब देखो पिछले वाला आपने ओपन सर्किट टेस्ट से किया, अब हम लोग क्या करते हैं इस बार शॉर्ट सर्किट टेस्ट से करते हैं, शॉर्ट सर्किट टेस्ट से करते हैं। इस बार क्या किया जाए कि डायोड को शॉर्ट कर दिया जाए भाई, डायोड को ऑन मान लो ना, और आइडियल डायोड है तो ऑन स्टेट में शॉर्ट सर्किट करते हैं। हम जो अभी पूरा एनालिसिस करेंगे ना बेटा clippers का, वो आइडियल डायोड मान के ही करेंगे। <clears throat> ठीक है, अब हमको पता है यहां पे हमारे पास क्या है, we not है, और ये देखो क्लियरली पैरेलल कॉम्बिनेशन से वी आई के बराबर आ रहा है ना, we not जो है आपका वी आई के बराबर आ रहा है। अब यहां पे जब आप शॉर्ट सर्किट टेस्ट कर रहे हैं बच्चों तो आपको करंट की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, हमें पता है ना शॉर्ट सर्किट टेस्ट में ऑन ऑफ देखते हैं करंट से। अगर मैं आई की बात करूं यहां केवीएल के अनुसार तो V I minus minus V R by R, तो यानी V I plus V R by R, ये हुआ V I plus V R by R. अब हम ये बोलेंगे, ठीक है, <clears throat> हम ये बोलेंगे कि भैया डायोड को ऑन होने के लिए ये करंट पॉजिटिव होना चाहिए। ठीक है, डायोड को ऑन होने के लिए ये करंट पॉजिटिव होना चाहिए।
तो ऑन के लिए करंट मस्ट बी पॉजिटिव, उसके लिए VI प्लस VR को पॉजिटिव होना चाहिए, जिसके लिए VI must be greater than minus VR। और डायोड ऑफ हो जाएगा अगर करंट नेगेटिव हुआ, यानी VI less than minus VR। तो इस बार देख रहे हो VI में जो थ्रेशोल्ड बन रहा है वो माइनस VR का बन रहा है। ठीक है भाई वर्तिका, VI में थ्रेशोल्ड माइनस VR का बन रहा है, इसीलिए नेगेटिव बायस, इसीलिए क्या बोला इसको, नेगेटिव बायस। अब देखो दो केस ले लेते हैं पहले की तरह। Case one, VI greater than minus VR, इसमें आपने बोला कि हमारा डायोड ऑन हो जाएगा तो डायोड विल बी शॉर्टेड, जिस कारण से V naught will come out to be VI, यानी स्ट्रेट लाइन आएगी एक स्लोप वन की ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक में अगर बात करो। दूसरा आपने बोला VI less than minus VR, तो आपका डायोड हो जाएगा ऑफ, इसीलिए आप उसको कर देंगे ओपन। अब मेरे भाई अगर डायोड को ओपन कर दोगे तो कैसा सर्किट नजर आएगा देखना जरा। ये VI है, अब डायोड को ओपन करते ही बेटा करंट तो जीरो चला गया, करंट तो आपका जीरो चला गया ना, यहां पे I is zero, जिस कारण से रेजिस्टेंस का वोल्टेज तो हो गया जीरो। अब यहां अगर ध्यान से देखोगे ना तो V naught आ रहा है minus V R. Sir minus V R कैसे बोल दिया? देखो ये वी आर का नेगेटिव टर्मिनल है जिससे V naught का पॉजिटिव जुड़ा है और वी आर के पॉजिटिव से V naught का नेगेटिव जुड़ा है। ठीक है, वी आर के पॉजिटिव से V naught का नेगेटिव जुड़ा है। ये बात क्लियर हो गई? ये बात क्लियर हो गई? नेगेटिव से पॉजिटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव, इस टाइप से जुड़ा है। अब शिवम जी पूछ रहे हैं सर ये ओपन से नहीं होता क्या? अगर बेटा मैं इसको ओपन से बना दिया होता तो तुम पूछते कि सर सभी क्लिपर को ओपन सर्किट टेस्ट से ही करना है क्या, शॉर्ट से नहीं कर सकते क्या? तो ये तो वाली बात हो गई कि कहीं भी शांति नहीं है मन को। भाई मैं दोनों को एक एक टेस्ट से इसलिए कराया हूं ताकि तुम्हें आइडिया रहे कि दोनों ही लग सकते हैं, जैसे तुम्हारी इच्छा हो। अब देखो जब इसकी ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक बनाएंगे, ठीक है, अब की बार ये ध्यान दीजिएगा V naught और VI दोनों में आपको माइनस we are नजर आ रहा है, है ना, तो इसीलिए लाइन ना इस बार वी आर की जगह माइनस वी आर की बनाते हैं।
देखो ये माइनस वी आर की लाइन हो गई वी आई में और ये माइनस वी आर की लाइन हो गई वी नॉट में। ये इधर से माइनस वी आर और ये इधर से माइनस वी आर, ठीक है, दोनों में माइनस वी आर हो गया। अब हम क्या कहते हैं बेटा, जब माइनस वी आर की बात आ रही है, देखो वी आई जब माइनस वी आर से बड़ा है, जब इधर हो आप, तो आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलनी चाहिए जिसका कि स्लोप है one. V naught equal to V I, एक स्ट्रेट लाइन होगी जिसका कि स्लोप है वन, ठीक है भाई। तो देखो एक स्ट्रेट लाइन आ गई जिसका कि स्लोप है वन, और जब आप इसके पीछे हो बेटा, V I less than minus V R हो, तब वी नॉट आना चाहिए आपका कितना, माइनस वी आर के बराबर। तो अब वी नॉट कांस्टेंट हो जाएगा माइनस वी आर के बराबर, ये बन गया, ठीक है, ये आपका ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक आ गया। अब हमें अगर ग्राफिकली दिखाना है, अगर हमें ग्राफिकली दिखाना है तो मैं एक काम करता हूं, देखो ये वाली स्लाइड को ना कॉपी कर लेते हैं, इसी को मॉडिफाई कर लेंगे भाई। कहां गई स्लाइड, ये रही, चलो ठीक है जी। अब की बार ना वी आर की जगह रेफरेंस वैल्यू क्या लेनी है, माइनस वी आर लेनी है, ठीक है। इस बार रेफरेंस वैल्यू जो लेंगे ना बेटा वो माइनस वी आर लेंगे, ये आ गई, ठीक है, ये रही reference value minus V R, ठीक है। अब ये जो माइनस वी आर वाली है, ये इंटरसेक्शंस आप यहां से ले आओ नीचे, ये एक इंटरसेक्शन आ गया, ये दूसरा, ये दूसरा इंटरसेक्शन आ गया भाई, ठीक है। चलो ये दो इंटरसेक्शन आपने नीचे खींच लिए। अब आप क्या कह रहे हो बेटा कि जब जब आपका ग्राफ माइनस वी आर के ऊपर होगा, माइनस वी आर के ऊपर होगा जब इनपुट, तो आउटपुट आएगा V naught equal to V I, V naught equal to V I, ठीक है। तो माइनस वी आर ये रहा, जब जब आप इसके ऊपर जाओगे तो इनपुट और आउटपुट सेम आएंगे, तो जब जब इसके ऊपर जाओगे output will be same as input. ये देखो सेम ग्राफ ट्रेस कर रहा हूं, लेकिन सिर्फ इसके ऊपर ऊपर। और जब जब आप माइनस वी आर के नीचे जाने की कोशिश करोगे, जब जब आप माइनस वी आर के नीचे जाने की कोशिश करोगे, आउटपुट कांस्टेंट हो जाएगा माइनस वी आर पे, आउटपुट आपका कांस्टेंट हो जाएगा माइनस वी आर पे। ये आ गया भाई, समझ में आई बात? तो इस बार क्या हुआ बेटा, माइनस वी आर के नीचे का कट गया है, तो ये भी नेगेटिव क्लिपर, लेकिन इसका थ्रेशोल्ड क्या है, माइनस वी आर. इसका थ्रेशोल्ड क्या है इस बार, माइनस वी आर. अब मुझे बताओ क्लियर हुआ सबको, क्लियर हुआ क्या? फिर मैं अगले clippers पे चलूं, किसी का कोई डाउट है तो लिखो चैट में फटाफट, फिर मैं अगला clippers पढ़ाऊंगा, क्योंकि अब तुम्हें कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है। अब तुम ये जान चुके हो कि ओपन सर्किट या शॉर्ट सर्किट टेस्ट से किसी भी clippers का एनालिसिस कराया जा सकता है। ज्योति जी कह रही हैं सर आपने डायोड पार्ट टू में बोला था डायोड करंट में एसी डीसी बोथ सप्लाई देते हैं, वो क्यों देते हैं समझ नहीं आया था, वो समझाइए। बेटा क्यों का ये सेंस नहीं होता, यहां पे क्या होता है एक स्मॉल सिग्नल एनालिसिस होता है। डायोड में स्मॉल सिग्नल एनालिसिस में क्या होता है, जैसे मैंने रिमोट का एग्जाम्पल भी लिया था, रिमोट के अंदर जो बैटरी होती है वो आपकी बायसिंग है, वो रिमोट को ऑन कर रही है, और जो आप बटन दबा रहे हो वो सिग्नल है जिसके बेसिस पे आपका रिमोट काम करता है। ऐसे ही एनालॉग में चाहे बीजेटी हो, डायोड हो, ओपैम्प हो, उसके अंदर जो डीसी सप्लाई होती है उसका काम होता है इसको वर्किंग में लाना, इसको ऑन करना, और उसके बाद जो एसी होता है वो इनपुट सिग्नल की तरह काम करता है। जैसे बीजेटी से एम्पलीफायर बनाओगे तो एम्पलीफायर को ऑन करेगी डीसी बायस, और एम्पलीफाई जो सिग्नल होगा वो सिग्नल होगा एसी, एम्पलीफाई जो सिग्नल हो रहा होगा दैट विल बी एसी। तो एसी सिग्नल मॉडिफाई होता है, एसी सिग्नल आउटपुट में जाता है, और एसी सिग्नल को आउटपुट तक जाने में या डिजायर्ड फॉर्म लाने में जो मदद करता है वो डीसी होता है। डीसी के बिना डिवाइस चालू नहीं होगी। अगर सेल में से रिमोट में से सेल निकाल दो तो कोई भी बटन दबा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
ठीक है, कोई भी बटन दबा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जयेश कह रहे हैं कि सर इतना लंबा प्रोसेस करना पड़ेगा या फिर कोई शॉर्टकट है? बेटा एग्जाम में ऐसा थोड़ी है कि सारा एनालिसिस करना है कि ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक भी बनाओ, फिर आप उसका आउटपुट भी निकाल के दिखाओ, फिर साइनोसोइडल का ग्राफ भी ड्रॉ करो। लंबा क्यों है? लंबा इसलिए है क्योंकि बेटा हम बहुत सारी चीजें कर रहे हैं, हम बहुत सारी चीजें इसके अंदर कर रहे हैं। आपसे एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा वो इस सेशन के एंड में मैं कराऊंगा और आप देखोगे फटाफट चीजें बनेंगी। ठीक है, चलो अगले पे आते हैं, पॉजिटिव क्लिपर। पॉजिटिव क्लिपर का मतलब क्या होगा? एक तरह से clips above a certain value. अभी तक तो आप नीचे वाले को काट रहे थे ना, पॉजिटिव क्लिपर में आप कहोगे clips above a certain value. अब देखो मैं फिर से ओपन सर्किट टेस्ट ले आता हूं भाई, है ना, इस वाले को ओपन सर्किट टेस्ट से कराता हूं। आपकी मर्जी है बेटा ओपन सर्किट या शॉर्ट सर्किट। अब जब आप ओपन सर्किट टेस्ट से बनाओगे तो ये आ गया वी आई, ठीक है, ये डायोड को ओपन कर दिया हमने। अब आप एक चीज देखो बेटा, ओपन करते ही करंट हो गया जीरो, जिस कारण से V naught will come out to be zero. अब यहां पे क्या होगा, डायोड की पोलैरिटी ऐसे लीजिएगा, ठीक है, डायोड की पोलैरिटी आप ऐसे लीजिएगा, कैसे, एनोड पे पॉजिटिव, कैथोड पे नेगेटिव। अब अगर आप केवीएल लगाओगे ऐसे तो आप कहोगे zero minus V D minus V I equal to zero, तो आपका डायोड वोल्टेज आ गया भाई माइनस वी आई, है ना, माइनस वी आई। अब आप यहां पे क्या बोलेंगे बेटा कि डायोड ऑन होगा अगर वीडी पॉजिटिव हुआ, दैट इज वीडी पॉजिटिव होने का मतलब वी आई का नेगेटिव होना, और डायोड मेरा ऑफ होगा अगर वीडी नेगेटिव हुआ, यानी कि वी आई का पॉजिटिव होना, वी आई का पॉजिटिव होना। ठीक है, ये बात क्लियर हुई। तो वी आई पॉजिटिव में डायोड ऑफ है और वी आई नेगेटिव में डायोड ऑन है। अब हम दो केसेस कर लेते हैं पहले की तरह भाई।
Vi negative, तो आप कह रहे हो यहाँ पे डायोड ऑन हो जाएगा। ऑन होने का मतलब है डायोड विल बिकम शॉर्ट। अगर डायोड शॉर्ट हो गया तो कैसा सर्किट बनेगा, जरा ये देखिएगा। ऐसे बनेगा, डायोड हमने शॉर्ट कर दिया। अब आप खुद ये देखो बेटा, वी नॉट कितना आ रहा है, क्योंकि पैरेलली कनेक्टेड हो रहे हैं वी नॉट और वी आई, तो V naught is equal to V I, ठीक है, V naught will be equal to V I. Case two, अभी आपने निकाला कि वी आई अगर पॉजिटिव है तो डायोड विल टर्न ऑफ, और डायोड अगर ऑफ हो गया तो it will become open circuit, और ओपन सर्किट में करंट आपका जीरो था तो V naught will also be zero, output भी आपका जीरो आ जाएगा भाई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा बेटा, एक तो मैं देखता हूँ ना अपनी क्लास में वेले लोग बहुत हैं जिन्हें कॉन्सेप्ट के अलावा सारे क्वेश्चन हैं जिनके माइंड में। ठीक है भैया, फिर लेक्चर हो जाएगा प्राइवेट, फिर बैठे रहना। अभी तो तुम्हारे दिमाग में लेक्चर के अलावा सब चल रहा है। अब देखो हम ये कह रहे हैं कि जब VI लेस देन जीरो है, VI जब लेस देन जीरो है तो आउटपुट क्या आ रहा है, VI के बराबर, यानी इधर। और जब VI ग्रेटर देन जीरो है तो आउटपुट आ रहा है जीरो। तो देखो जब VI लेस देन जीरो है तो V naught equal to VI, एक स्ट्रेट लाइन आ गई वन स्लोप की, और जब VI पॉजिटिव है तो आउटपुट इज जीरो। तो ये बन गया, ठीक है, आउटपुट जीरो आ गया, आउटपुट जीरो आ गया। फर्स्ट केस में क्योंकि VI नेगेटिव है, पोलैरिटी रिवर्स नहीं होगा, कर सकते हो माइनस प्लस कर सकते हो। फिर बोलोगे V naught आ रहा है माइनस VI, बट VI को आप पहले ही नेगेटिव मान चुके हो, समझ रहे हो, बहुत कंफ्यूजन हो जाएगी। पोलैरिटी जब रिवर्स कर दोगे माइनस प्लस तो VI की वैल्यू को पॉजिटिव लेके चलना पड़ेगा। सोच के देखो, अगर मैं यहाँ माइनस प्लस लगा दूँ तो फिर तो वैल्यू को पॉजिटिव बोलूँगा ना, क्योंकि मैंने नेगेटिव साइन पोलैरिटी में एज्यूम कर लिया। तो यहाँ अगर माइनस प्लस आ गया तो V naught आ गया माइनस VI, जिसमें VI को पॉजिटिव मानना पड़ेगा, तो कंफ्यूजन बहुत बढ़ गया, ठीक है, कंफ्यूजन बहुत बढ़ गया। क्लियर है भाई? तो ये ग्राफ क्लियर है। अब इसके बेसिस पे अगर हम वेवफॉर्म देखें, ठीक है, अगर हम वेवफॉर्म देखें अब ये देखो, ये साइन को डिवाइड करने के लिए पाई के इंटरवल में पाई, फिर टू पाई, फिर थ्री पाई, तीन साइकिल तक बनाते हैं यार, ठीक है। अब इसके बाद इसका एम्पलीट्यूड, साइन का एम्पलीट्यूड भी तो लोगे, और ये आउटपुट का एम्पलीट्यूड, ठीक है भाई। अब इनपुट में साइन आप बना दो बढ़िया तरीके से यार, ये आपने इनपुट में साइन बना दिया, ठीक है। और आउटपुट के अंदर भी एक रेफरेंस बना लो ना साइन, जिसको कि ट्रेस कर पाओ, समझ रहे हो। लाइट कलर से बना दिया मैंने। अब देखो क्योंकि ये ग्राफ काम आएगा ना मल्टीपल टाइम्स, तो इसको अपन सेव कर लेते हैं। चलो अब ये देखो यार, आपका ग्राफ क्या कहता है, यहां पे ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक क्या कहती है, ये कहती है जब VI पॉजिटिव हो तो आउटपुट को आप जीरो ले लीजिए, जब VI पॉजिटिव हो तो आप आउटपुट को जीरो ले लीजिए, ऐसा ही तो बोल रही है। तो पॉजिटिव के अंदर आप आउटपुट को जीरो ले लीजिए, ठीक है। और जब आपने बोला जब VI नेगेटिव हो, ध्यान से सुनिएगा, जब VI नेगेटिव हो तो V naught और VI बराबर ले लीजिए। जब VI नेगेटिव हो तब आप V naught और VI बराबर ले लीजिए। तब आपने इसको एज इट इज ट्रेस कर दिया।
ठीक है, ये आपने ट्रेस कर दिया। अब आप ये देखो इसमें हुआ क्या, इसमें ये जो पॉजिटिव साइकिल्स दिख रही है ना, ये क्लिप हो गई, इसीलिए इसको पॉजिटिव क्लिपर बोला गया। इसने जीरो से ऊपर के ग्राफ को पूरी तरह से क्लिप कर दिया, पूरी तरह से काट दिया, that is why it is a positive clipper. समझ आया? ओपन सर्किट टेस्ट से हमने कर दिया, ठीक है, ओपन सर्किट टेस्ट से हमने कर दिया। बात क्लियर है? सर प्लीज नोट्स टाइम पे शेयर कर दिया करो। कौन से नोट्स टाइम पे शेयर नहीं हुए? एक लेक्चर का हुआ था OC test and SC test, वो डिले हुआ था, वो तो हो गया शेयर। चलो जी, यहां तक क्लियर। अब आते हैं बेटा positive bias series positive clipper. Positive bias के लिए ना ये वाली लाइन लंबी करनी पड़ेगी, ठीक है, चलो ठीक है भाई, ये हमारा सर्किट है। इस बार हमने क्या किया बेटा, रुद्रेश असाइनमेंट डिस्कशन के नोट्स का करोगे भी क्या, उसमें क्वेश्चंस तो एज इट इज वही हैं जो तुमको दे चुका हूं। अब सुनो ध्यान से, यहां तुमने क्या किया, यहां तुमने बैटरी लगा दी एक वीआर की। क्या किया तुमने यहां पे, एक बैटरी लगा दी वीआर की, तो बायसिंग लगा दी, और ये बैटरी पॉजिटिव पोलैरिटी में कनेक्टेड है, इसीलिए पॉजिटिव बायस। क्या है ये? पॉजिटिव बायस, ठीक है जी। अब इसको किससे करें, इसको शॉर्ट सर्किट टेस्ट से कर लें। चलो पिछले वाला ओपन से किया था, इसीलिए इसको शॉर्ट सर्किट टेस्ट से कर रहा हूं। कोई दिक्कत तो नहीं है ना, किसी से भी कर सकते हो, but what I am trying to show you कि बेटा अगर आपको open circuit test short circuit test आता है तो आप कोई भी सवाल बना सकते हो, इवन क्लिपर कर सकते हो। अब देखो शॉर्ट सर्किट टेस्ट में आपने क्या करना है, आपने डायोड को शॉर्ट कर देना है, ठीक है। मजा आ रहा है सब लोगों को? एनालॉग इजी लग रहा है कि नहीं लग रहा है, बोलो। ये डायोड हो गया शॉर्ट, प्योरली नेटवर्क एनालिसिस है बेटा ये। अब देखो यहां वी नॉट तो क्लियर चमक रहा है, पैरेलल की वजह से वी आई है। डायोड का करंट कैसे लिया जाए, एनोड से कैथोड यानी राइट टू लेफ्ट। अब ये करंट कैसे लिख दोगे, V R minus V I upon R. अब आप क्या बोलोगे भाई, है ना, अब आप क्या बोलोगे कि डायोड ऑन होगा अगर करंट पॉजिटिव आता है। हम कहेंगे डायोड ऑन होगा अगर करंट पॉजिटिव आता है।
तो यानी कि VI less than VR, ठीक है। जब VI VR से छोटा होगा तो करंट पॉजिटिव आ जाएगा ना, और diode will be off when current is negative, यानी VI is greater than VR, VI is greater than VR। तो डायोड ऑन है, हमें मिल गया VI less than VR पे, और डायोड ऑफ है when VI is greater than VR। अब हम कहते हैं case 1, VI less than VR, तो डायोड मेरा ऑन हो गया, डायोड शॉर्ट हो गया, और इस सिचुएशन में अभी आप देख के आ रहे हो कि V naught is equal to VI। Case 2, VI greater than VR, तो आपको पता है कि आपका डायोड ऑफ हो गया, ऑफ होगा तो ओपन हो जाएगा ना। अब मैं एक डायोड ओपन करके भी सर्किट ड्रॉ कर देता हूं। देखो डायोड के ओपन होते ही क्या होगा ना, बैटरी जो है, सॉरी जो इनपुट है वो डिस्कनेक्ट हो गया सर्किट से एक टाइप से। अब बेटा डायोड जब आपका ऑफ हो गया तो करंट तो आपका जीरो हो गया, करंट अगर जीरो हो गया तो रेजिस्टेंस में वोल्टेज जीरो हो जाती है, V naught is equal to V R. क्या आता है? V naught is equal to V R. कौन कौन चला आता है यार आजकल, चलो ठीक है। तो we not आ गया we are के बराबर। अब हम क्या करते हैं, अब हम कैरेक्टरिस्टिक, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक ड्रॉ करते हैं। एरो थोड़ा पतला कर लेते हैं यार। अब ये देखो VI का जो थ्रेशोल्ड बन रहा है ना वो VR बन रहा है, VI का जो थ्रेशोल्ड बन रहा है that is VR, और आउटपुट का भी लेवल एक बार तो VR आ ही रहा है, तो मैंने इनपुट आउटपुट दोनों में VR की लाइन ड्रॉ कर ली। अब ये बोल रहा है भाई जब VI VR से बड़ा है यानी राइट में है, जब VI greater than VR है तब आपका आउटपुट VR के बराबर आना चाहिए भाई, तब आपका आउटपुट VR के बराबर आना चाहिए।
ये आ गया देखो वी आर के बराबर। और जब बेटा वी आई वी आर से छोटा है, जब वी आई वी आर से छोटा है तब क्या होगा? तब V naught should be equal to V I, तब V naught should be equal to V I. तो यहां पे एक स्लोप इक्वल टू वन की लाइन आ गई। इसका मतलब क्या हुआ बेटा, जब वी आई वी आर के ऊपर जाएगा, जब भी इनपुट वी आर से ऊपर निकलेगा ये उसे काट देगा, ये उसे कोशिश करेगा वी आर पे रखने की। ये क्या कोशिश करेगा? To keep it at V R. इसीलिए तो पॉजिटिव क्लिपर है, क्योंकि ये वी आर से ऊपर की वैल्यू काट रहा है। मैंने बताया था ना पॉजिटिव क्लिपर का मतलब है एक सर्टेन लेवल से ऊपर की वेवफॉर्म को क्लिप कर देना, that is your positive clipper. अब आप ये देखें कि इसकी वेवफॉर्म पे क्या इंपैक्ट आएगा, ठीक है। अब यहां पे हमको क्या लेना पड़ेगा बेटा, एक वी आर लेना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंने वी आर मान लिया, ये देखो ये वी आर हो गया। अब हम ये कह रहे हैं वी आर से ऊपर अगर गया तो, तो आपको सेम ग्राफ मिलना चाहिए। वी आर के ऊपर जाने पे आपको वी आर ही मिलना चाहिए। देखो जब जब वी आई वी आर के ऊपर जाएगा V naught will become equal to V R, ठीक है। और जब जब वी आर के नीचे रहेगा तब तब वी आई के बराबर आएगा। तो देखो जब वी आर के नीचे है तो ये सेम ग्राफ ट्रेस हो रहा है, और जब जब वी आर को क्रॉस करेगा ना तब ये वी आर पे रोक देगा, तब ये वी आर पे रोक देगा, ठीक है। इस टाइप से बन गया। तो इसने वी आर के ऊपर की पूरी वेवफॉर्म काट दी है। अब क्या है sir, here VD polarity is reverse, तो in VI less than VR V naught should be VR. VI less than VR, देखो डायोड की पोलैरिटी रिवर्स की है। अगर वी आई छोटा हुआ यानी एनोड की वोल्टेज छोटी हुई तो डायोड ऑन हो जाएगा। डायोड अगर ऑन हो गया तो वी नॉट और वी आई बराबर नहीं आ जाएंगे वर्तिका। इसमें कैसी कंफ्यूजन हो रही है सोचो। अगर ये वोल्टेज छोटी है यानी एनोड की वोल्टेज, सॉरी कैथोड की वोल्टेज छोटी है, एनोड वाली बड़ी है, तो इसका मतलब वी आई और वी नॉट बराबर आएंगे। वी आर क्यों आएगा वी नॉट?
Sir V naught equal to V I plus V R क्यों नहीं मिला केवीएल से? V I plus V R कैसे मिलेगा बताओ, कौन से केवीएल से? ज्योति बेटा यहां पे डायोड ओपन है, ओपन सर्किट की वोल्टेज तो मैं नहीं जानता, तो आप यहां से ऐसे केवीएल कैसे लगाओगे? यहां पे मैं ये बोल रहा हूं कि करंट जीरो है तो रेजिस्टेंस का वोल्टेज भी जीरो है। अब वी नॉट से अगर आप केवीएल लगाओगे तो रेजिस्टेंस का ड्रॉप जीरो और वी आर, केवीएल ऐसे लगाओ ना, वी नॉट चाहिए ना आपको, तो बताओ V I plus V R कैसे मिल जाएगा? ठीक है, चला जाए आगे। ये क्लियर हुआ, इसने वी आर के ऊपर की पूरी वेवफॉर्म कट कर दी। अब यहां negative bias series positive clipper, अब आप ये देखो आपने वी आर की पोलैरिटी, आपने वी आर की पोलैरिटी को रिवर्स कर दिया, आपने उल्टा रेफरेंस वोल्टेज लगा दिया है, है ना। अब की बार इसको ओपन सर्किट टेस्ट से कर लेते हैं फिर भाई, पिछले वाला शॉर्ट से किया था, ओपन सर्किट टेस्ट से कर लेते हैं। अब इसमें क्या होगा कि डायोड को आप ओपन सर्किट करके दिखाओगे, ये हो गया भाई। और देखो यार एनालॉग पढ़ने के लिए ना नेटवर्क का आइडिया तो होना ही चाहिए। अब अगर तुम्हें ये भी क्लियर नहीं है लोगों को कि भाई केवीएल कैसे लगेगा एक लूप के अंदर, तो एनालॉग तो बहुत टफ हो जाएगा। जब शॉर्ट है तब की बात कर रहे हो, शॉर्ट में ही बताओ कौन से पाथ से केवीएल लगा रहे हो भाई ज्योति कि V I plus V R मिल जाए। मैंने इस पाथ से केवीएल लगाया, बताओ V I plus V R कैसे निकाल रहे हो बोलो। मैंने तो इस पाथ से केवीएल लगाया भाई, केवीएल पता नहीं कौन सा लगा रहे हो भाई। अगर बेटा वन आवर करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है दो महीने की जगह चार महीने लगेंगे। अब चार महीने तुम एनालॉग में फिर मोटिवेशन लूज कर जाओगे कि सर ये तो चलते ही जा रहा है, चलते ही जा रहा है। अब देखो जी यहां पे डायोड की वोल्टेज आ गई। ज्योति बेटा एक बार आप केवीएल पढ़ के आओ मेरे बच्चे, केवीएल लूप में लगता है, ऐसे थोड़ी कहीं भी केवीएल लगा दोगे।
क्या कर रहे हो बेटा? अगर आप कह रहे हो आर के पॉइंट पे वी आई एज्यूम किया तो आपने यहाँ ग्राउंड माना, ठीक है, तब आपने ये बोला यहाँ पे वोल्टेज आ गई वी आई और ग्राउंड के हिसाब से यहाँ पे वी नॉट भी आ रही है, तो वी नॉट और वी आई बराबर ही तो हैं। वी आई प्लस वी आर क्या होगा? आर के पॉइंट पे वी आई आएगा अगर यहाँ ग्राउंड मानते हो, वी आई आ गया, और इधर से देखो तो आर वाले पॉइंट पे ही वी नॉट आ रहा है, एक पॉइंट पे दो वोल्टेज आ रही है, दोनों बराबर होनी चाहिए, तो V naught equal to V I. अगर आर की वोल्टेज में आपसे पूछता रेजिस्टेंस पे कितनी है तो आप कहते सर यहां ग्राउंड है, यहां वी आर है, तो रेजिस्टेंस की voltage V I minus V R है। लेकिन आउटपुट तो ये पूरा है ना, आउटपुट तो ये पूरा है, इस पे तो वी आई आती है। अब देखो जी, ओपन सर्किट टेस्ट हमने किया। अब यहां पे करंट तो हो गया जीरो, पहली बात करंट अगर जीरो हो गया तो रेजिस्टेंस की वोल्टेज जीरो है, तो वी नॉट कितना आएगा? Minus V R, V naught आएगा माइनस वी आर, ठीक है। अब यहां पे मुझे डायोड की वोल्टेज चाहिए। देखो अगर ऐसे सोचोगे कि यहां ग्राउंड है तो यहां पे माइनस वी आर है, क्योंकि रेजिस्टेंस का वोल्टेज जीरो है तो यहां माइनस वी आर ही आएगा और यहां पे आएगा वी आई। चाहे तो लूप में केवीएल लगा लो, नहीं तो ऐसे भी कर सकते हो। तो डायोड की वोल्टेज अगर देखो उसके एनोड पे है माइनस वी आर, कैथोड पे है वी आई, तो minus V R minus V I. अब मैं कहता हूं डायोड ऑफ होगा अगर वी डी नेगेटिव है तो minus V R minus V I अगर नेगेटिव है तो वी आई अगर ग्रेटर है माइनस वी आर से, ठीक है, ये हो गया। मैं कहता हूं डायोड ऑन होगा अगर वी डी पॉजिटिव आ गया, minus V R minus V I अगर पॉजिटिव आ गया तो वी आई अगर less than minus V R आ गया, ठीक है, वी आई अगर less than minus V R आ गया। ये बात क्लियर हो गई भाई, ये बात क्लियर है भाई। और देखो ज्योति, मैं आपको बेटा एक ही चीज रिकमेंड करूंगा, नेटवर्क का फंडामेंटल अच्छा करो, क्योंकि नेटवर्क का फंडामेंटल जिस हिसाब से आप केवीएल में गलती कर रहे हो, इसका तो मतलब है कि नेटवर्क के फर्स्ट फ्यू लेक्चर ही आपके एकदम उड़े हुए हैं, क्योंकि वो चीज क्लियर नहीं होगी तो बेटा ये सारी चीजें तो ऊपर से जाएंगी। <clears throat> और देखो भाई केस वन अगर देखें, V I greater than minus V R, यहां पे डायोड आपका ऑफ था, आपने ओपन किया हुआ था और आपका वी नॉट आ रहा था minus V R. Case two, V I less than minus V R. Diode on है, ऑन है तो आप डायोड को शॉर्ट कर देंगे। अगर आप डायोड को शॉर्ट कर देंगे, डायोड को शॉर्ट कर देने से ना आउटपुट टर्मिनल के अक्रॉस पूरा खुद वी आई आ जाता है, है ना। सीधे आप देख सकते हो वी नॉट पे पूरा का पूरा वी आई आ जाता है। तो इस टाइप से आपका आउटपुट बन सकता है। जस्ट अ मिनट, ये बात क्लियर हो गई। अब हम अगर इसका ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक ड्रॉ करें, अब की बार जो लेवल आ रहा है ना यार रेफरेंस का, वो माइनस वी आर आ रहा है। इनपुट में भी देख लो चाहे तो, और चाहे तो आउटपुट में भी देख लो। इसीलिए जो है ना आपका क्या आएगा, वी आर आएगा। हाँ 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 जी, अब कोई बच्चा आया, क्या बोला, ये ज्योति ही होगी। हम पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में फिर V naught equal to V I minus E क्यों कर रहे थे? आज पता है मैं अपनी क्लास में एक चीज बता रहा था कि देखो नॉलेज ना हो चलेगा, नॉलेज पूरी हो तो भी चलेगा। ये जो अधूरी नॉलेज होती है ना बड़ी खतरनाक होती है। अब ज्योति को ये तो पता है कि पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में आर ई लोड में वी आई माइनस ई करते हैं, लेकिन किस वैल्यू को निकालने के लिए करते हैं ये नहीं पता है, बस करते हैं। तो ज्योति जी एक बार पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का आर ई लोड का लेक्चर दोबारा देखना। आर ई लोड के अंदर आपके पास दो आउटपुट्स होंगे, कहीं पे वी आई होगा तो कहीं पे ई होगा। ये जो वी आई माइनस ई होता है ना, ये थायरिस्टर की वोल्टेज होती है, ये डायोड की वोल्टेज होती है, आउटपुट वोल्टेज नहीं होती है, इसलिए चेक करना। वी आई माइनस ई तो कभी था ही नहीं आउटपुट में, या तो वी आई था साइनोसोइडल ग्राफ था, या तो ई था। तो ये अधूरी नॉलेज बहुत मुश्किल है ऐसे। अब देखिए जी, जब वी आई माइनस वी आर से बड़ा होगा, जब वी आई माइनस वी आर से बड़ा होगा यानी राइट में होगा, तब V naught will come out to be minus V R.
तब आपका वी नॉट आता है माइनस वी आर. लो जी ये आ गया। और अगर <clears throat> अगर V I less than minus V R होगा, अगर V I less than minus V R होगा तो V naught will come out to be equal to V I. ठीक है, तो यहां पे स्लोप आ जाएगा वन। ठीक है भाई, अब इसकी भी वेवफॉर्म हम बना लेते हैं। ठीक है, हम्म, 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 हम्म। ये हमने क्या किया, ये रही वेवफॉर्म। ठीक है, यही है ना, हाँ, नेगेटिव बायस। अब हम क्या कह रहे हैं भाई, हमें रेफरेंस लेना है माइनस वी आर. क्या लेना है रेफरेंस? Minus we are. तो देखो जी, ये ले लिया माइनस वी आर. अब आपने बोला बेटा कि माइनस वी आर के ऊपर जब जाएगा इनपुट, जब V I minus V R से बड़ा होगा तब वी नॉट की वैल्यू फिक्स हो जाएगी माइनस वी आर पे। जब V I minus V R के ऊपर होगा तब वी नॉट की वैल्यू फिक्स हो जाएगी माइनस वी आर पे। फिक्स कर दो जी। <clears throat> तो यहां पे माइनस वी आर पे वैल्यू फिक्स हो गई। ठीक है, ये रही जी। ठीक है, माइनस वी आर पे फिक्स हो गई। और जब इसके नीचे है भाई, जब इसके नीचे है तो वी आई ही आता है। तो आप देख रहे हो इस बार क्या हुआ, माइनस वी आर से ऊपर की सारी वैल्यूज क्लिप हो गई, माइनस वी आर से ऊपर की सारी वैल्यू क्लिप हो गई। This is your negative bias series positive clipper. चमका भाई सबको, चमका किस टाइप से करना है? चलो अब कुछ क्वेश्चन दिखाता हूं जरा, ये क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन देखो। In the question a circuit and a waveform for the input voltage is given. The diode has a cut in voltage zero, यानी आइडियल डायोड है। आपको वी नॉट का वेवफॉर्म बताना है। मैं आपको पोलैरिटी दिखा दूं भाई, फाइव वोल्ट की पोलैरिटी ऊपर प्लस नीचे माइनस है। ये रेजिस्टेंस टू पॉइंट टू किलो ओम है। यहां पे वोल्टेज है वी आई, कितनी है वी आई, और यहां वेवफॉर्म के लेवल है ट्वेंटी और माइनस फाइव, ट्वेंटी और माइनस फाइव। <clears throat> ब्रह्मेंद्र कह रहे हैं डी, वर्तिका कह रही हैं डी, बाकी लोग बताओ। नीतीश बेटा प्लीज ज्ञान ना दें, I R plus ई होता है, अब तुम उल्टा और गलत बता दोगे, है ना। होशियार बन के कि डाउट सॉल्व कर रहा हूं और, और उल्टा डाउट गलत है ऐसा बता दोगे कि फिर बच्चा करके भी आए कहीं तो गलत ही करे। हाँ जी, तो आंसर विल बी डी। बहुत ही बढ़िया। अब देखो अगर एग्जाम में अप्रोच करना है आपको, ये clippers वगैरह याद नहीं है, कुछ भी याद नहीं है, आप क्या करना, आप डायोड को ओपन कर लेना, ठीक है। आपने डायोड को ओपन कर लिया। अब डायोड को ओपन करते ही करंट तो हो गया जीरो, ठीक है, तो ये रेजिस्टेंस का वोल्टेज हो गया जीरो, तो वी नॉट आ गया फाइव के बराबर। अब मैं कहता हूं कि डायोड का जो वोल्टेज है वो कितना होगा, <clears throat> वी आई माइनस फाइव। तो हम कहते हैं कि डायोड ऑफ रहेगा अगर डायोड का वोल्टेज नेगेटिव रहे, यानी वी आई लेस देन फाइव रहे। अब लेस देन फाइव कब है बेटा, इस रीजन में, इस रीजन में जीरो के नीचे है ना, तो फाइव से भी नीचे ही है, फाइव के भी नीचे ही है, फाइव के नीचे है तो वी नॉट आना चाहिए फाइव, वी नॉट आना चाहिए फाइव, ये आ रहा है, ठीक है, और कहीं पे ऐसा नहीं आ रहा। अब हम ये कहेंगे कि डायोड ऑन हो जाएगा अगर वीडी पॉजिटिव है, यानी VI is greater than five, VI is greater than five, ठीक है। VI अगर ग्रेटर देन फाइव है, ये वाला रीजन हो गया ट्वेंटी, यहां पांच से बड़ा है, डायोड अगर ऑन हो गया तो डायोड शॉर्ट हो जाएगा, और डायोड शॉर्ट होते ही V naught will come out to be VI, यानी VI कितना ट्वेंटी था ना, तो ट्वेंटी आ जाएगा, तो यहां पे देखो ट्वेंटी आ जाएगा। इस टाइप से बेसिक से सॉल्व कर लेना, मुश्किल से इसके अंदर आपको एक मिनट लगेगा, इससे ज्यादा नहीं, और बहुत सही आंसर निकाल दोगे, तो आंसर विल बी डी। अब नीतीश कह रहे हैं सर अगर रेक्टिफायर में ई की पोलैरिटी उल्टी हो तो मैंने सही लिखा है आई आर माइनस ई। ये तो ये वाली बात हो गई कि आंसर देके अब उसके अनुसार क्वेश्चन बना रहे हैं कि एक आंसर कहां फिट हो सकता है। अब बताओ ये तो गलत बात है ना। चलो जी ये वाला देखो, <clears throat> ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक पूछ रहा है, बताओ। यहां पे ना इनपुट आप देखोगे सभी ग्राफ में माइनस फाइव से फाइव जा रहा है, तो ये बेसिकली कह रहा है इनपुट माइनस फाइव से फाइव जाएगा तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक कैसी बनेंगी।
क्या आ रहा है? सी आ रहा है? Yes, the answer will be C. यहां पे भी देखो डायोड को क्या कर लो बेटा, <clears throat> ओपन कर लो, तो करंट विल बी जीरो, तो रेजिस्टेंस का वोल्टेज विल बी जीरो, तो वी नॉट आता है टू। अब ऐसी सिचुएशन में डायोड की वोल्टेज क्या आएगी? अगर आप केवीएल लगाएं V I minus V D minus zero, तो डायोड की वोल्टेज हो गई वी आई माइनस टू। हमने तो ओपन माना है ना, ऑफ माना है। ऑफ कब होगा? जब डायोड की वोल्टेज नेगेटिव होगी, यानी वी आई लेस देन टू। ऐसी सिचुएशन में वी नॉट कितना आ रहा है? टू आ रहा है। और डायोड ऑन हो जाएगा जब डायोड का वोल्टेज पॉजिटिव आएगा, यानी वी आई ग्रेटर देन टू आएगा, तब आपका वी नॉट आ जाएगा वी आई, क्योंकि जब डायोड ऑन हो गया तो ये शॉर्ट हो जाएगा। तो दो से आगे एक स्ट्रेट लाइन आएगी जिसका कि स्लोप वन होगा और दो से पीछे आउटपुट रहेगा टू। तो देखो दो से पीछे आउटपुट है टू, यहां पे आउटपुट फिक्स है टू से पहले पहले, और टू के आगे it is a straight line of slope one. मुझे कैसे पता स्लोप वन है? फाइव पे फाइव मिल रहा है तो स्लोप हुआ वन, फाइव पे फाइव मिल रहा है देन द स्लोप इज वन। चलो अगला देखो, If the cut-in voltage of the diode is point seven, plot the transfer characteristic. अब की बार कट इन वोल्टेज दे दिया बेटा पॉइंट सेवन। तुम्हें थोड़ा सा हिंट भी देता हूं जिससे कि तुम्हारी मेहनत बच जाए। बेटा क्या करो, इतने पार्ट का पहले थेवेनिन निकाल लो। मैंने बताया था ना, जहां सिर्फ बैटरी और रेजिस्टेंस दिखे उसे थेवेनिन में कन्वर्ट कर लिया करो, मेहनत बहुत बच जाएगी। बेटा क्यों एक टेस्ट से ही करवा दूं अभिषेक? क्योंकि तुम्हें ऐसा चाहिए। बताओ, कल को दूसरा बच्चा कहेगा सर मेरे को तो ओसी से मजा नहीं आ रहा, सिर्फ एससी से कराओ। कोई कहेगा सर मुझे तो एससी से मजा नहीं आ रहा, सिर्फ ओसी से कराओ। इसीलिए दोनों से करा रहा हूं ना भाई, किसी एक बच्चे के लिए थोड़ी पढ़ा रहे हैं। डिपेंड करता है ना कौन सा बच्चा किस टेस्ट को प्रेफरेंस देगा। आपको जो अच्छा लगता है आप वो फॉलो करो भाई। इसका थेवेनिन बनाए, इसका थेवेनिन जब निकालोगे तो वी टी एच पंद्रह इंटू एक बटे एक प्लस दो यानी पांच volt, R T H one parallel to यानी कि टू बाय थ्री किलो, है ना, क्योंकि आर टी एच निकालते हुए वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट भी करते हैं।
रेफरेंस वोल्टेज थोड़ी, ये तो वी आई है ना, वी आई तो वेरी करोगे ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक बनाने में, वी आई की वैल्यू भी दे दूंगा तो बचेगा क्या? दिख नहीं रहा। अरे भाई दुनिया को दिख गया, तुमको ही नहीं दिख रहा। लो वन we not आया भैया आंसर। देखो इसका सर्किट रीड्रॉ कर लेते हैं बेस्ड ऑन हमने क्या निकाला। एक काम करता हूं, चलो पहले पूरा सर्किट बना देता हूं। पांच। अब देखो तुम इस पे ओपन सर्किट या शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगा सकते हो भाई, ठीक है, ओपन सर्किट या शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगा सकते हो। जैसे मान लो आपको इस पे शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगाना है। शॉर्ट सर्किट टेस्ट में आप डायोड को ना सीवीडी मॉडल से रिप्लेस करेंगे। सीवीडी मॉडल से अगर आप रिप्लेस करते हैं तो you will replace it with a battery. ठीक है जी, पॉइंट सेवन दिया था ना कट इन वोल्टेज, कितना दिया था?
अगर इसका कट इन वोल्टेज देखें पॉइंट सेवन है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे एक करंट मान लेता हूं ऐसे आई, ये ऐसे घूम रहा है। करंट मैंने कैसे माना है ना, डायोड के एनोड से कैथोड की तरफ, वही तो डायरेक्शन होनी भी चाहिए करंट की, एनोड से कैथोड, ऐसे मान लिया। अब ये आई क्या होगा, V I minus point seven minus five by one plus two by three, V I minus five point seven upon five by three. अब मैं कहूंगा कि मेरा डायोड ऑन होगा अगर वी आई बड़ा होगा 5.7 से, है ना, करंट पॉजिटिव आ जाएगा ना। ऐसी सिचुएशन में मेरा वी नॉट क्या आएगा, वी नॉट देखिए V I minus I into one, KVL लगा दिया ऐसे, ये करंट आई है ना, इस टाइप से लगाया, तो V I minus upon five by three, तो five by three, two by three, two by three upon five by three, तो point four V I plus five point seven into three by five, तो one point one four, three point four two, ये आया। ठीक है, ये वी नॉट का इक्वेशन आ गया, ये वी नॉट का इक्वेशन आ गया। अब आप कहोगे डायोड ऑफ कब होगा, जब वी आई लेस देन 5.7 होगा। ऐसे केस में डायोड हो जाएगा ओपन। अब आप ओपन करके दिखा दो, ये मेरा डायोड ओपन हो गया, ये वन। अब देखो इस सर्किट में कोई करंट नहीं बह सकता, यहां पे कोई करंट फ्लो नहीं कर सकता क्योंकि मेरा डायोड ओपन है। अगर यहां पे मेरा करंट हो जाता है जीरो तो ये रेजिस्टेंस का वोल्टेज भी जीरो, तब वी नॉट के across same as V I voltage आ जाएगा। क्या आ जाएगा, V naught equal to V I. ठीक है, वी आई लेस देन 5.7 पे V naught will be same as V I. बताओ यहां तक क्लियर हुआ?
और 5.7 पे देखना जरा ये वैल्यू कितनी आती है जो पहला इक्वेशन आया है। अगर इसमें VI को 5.7 डाल दें तो देखो जरा 0.4 इंटू फाइव पॉइंट सेवन प्लस 3.42, ये 5.7 ही देगा। ये 5.7 पे ये भी 5.7 देगा और 5.7 पे ये भी 5.7 ही देगा, यानी कंटिन्यूअस ग्राफ बनेगा भाई, है ना। दोनों से जो थ्रेशोल्ड है, थ्रेशोल्ड 5.7 है ना, दोनों पे वैल्यू 5.7 ही आ रही है, यानी कॉन्टिन्यूअस ग्राफ है। ये कह दो ये लेफ्ट हैंड लिमिट है VI लेस देन 5.7, ये राइट हैंड लिमिट है VI ग्रेटर देन 5.7। बेटा प्रैक्टिस से ही आएगा कॉन्फिडेंस। पहला न्यूमेरिकल टॉपिक करा रहा हूं अभी मैं एनालॉग का, इससे पहले तो एक open circuit short circuit test कराया है। अब अगर तुम तीन सवालों में ही सोचोगे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा तो फिर क्या किया जा सकता है। और तीन में से जिसमें कि दो सवाल डायरेक्ट थे, पहला एक अच्छा क्वेश्चन हम कर रहे हैं, मैं मानता हूं, बट क्वेश्चन जब देखोगे सीखोगे तभी तो बना पाओगे। अब कॉन्फिडेंस के लिए हलवा हलवा क्वेश्चन करा देता हूं, बड़ा मजा आएगा, क्या फायदा उस चीज का। अब देखो 5.7 मेरा थ्रेशोल्ड आ रहा है, ये मैंने लिया। अब 5.7 से नीचे देखो, 5.7 से नीचे ये वाली लिमिट 5.7 से नीचे आपका V naught V I के बराबर आ रहा है, ठीक है। 5.7 के नीचे V naught V I के बराबर आ रहा है, यानी एक स्ट्रेट लाइन आएगी जिसका कि स्लोप होगा 1, ऐसे आएगी, ठीक है। अब 5.7 के ऊपर एक स्ट्रेट लाइन आ रही है जिसका स्लोप है 0.4, जिसका स्लोप है 0.4। बेटा अभी तो मैंने ऑसिलेटर यहां पढ़ाया नहीं है, पढ़ा दूंगा तब की मैं बात कर सकता हूं, ठीक है। ये बन गया, समझे ना, स्लोप कम हो गया ना तो कम टिल्ट आ गया। In series positive clipper open circuit test diode voltage polarity was equal to when diode conduct polarity, when diode conduction open circuit is it possible? नहीं भाई, डायोड का एक रेफरेंस मान के चलते हैं कि एनोड पे पॉजिटिव कैथोड पे नेगेटिव। अब अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ गई तो माने डायोड फॉरवर्ड बायस है, ऑन हो जाएगा। ये वैल्यू अगर नेगेटिव आ गई तो पोलैरिटी उल्टी है, माने कि डायोड ऑफ हो जाएगा। बट एक रेफरेंस तो मान के चलोगे, नेटवर्क में भी जब वोल्टेज या करंट निकालते हो तो पहले एज्यूम करते हो ना, फिर आंसर पॉजिटिव आता है तो आपका एजम्पशन सही था, आंसर नेगेटिव आता है तो आपका एजम्पशन गलत था। बट एक एजम्पशन लेके चलते हैं ना। चलो अगला देखो जरा, इसको देखो।
वी नॉट बताना है, दो इनपुट की वैल्यूज दी हैं, एक दिया है 10 वोल्ट, एक दिया है 5 वोल्ट। कहने का इसका तात्पर्य यह है, अगर V1 को 10 लिया जाए तब क्या होगा और V1 को अगर 5 लिया जाए तब क्या होगा। करो इसको। आइडियल डायोड मान लेना जब तक डायोड का कट इन वोल्टेज या रेजिस्टेंस ना गिवन हो, आइडियल डायोड से ही होगा। क्या आ रहा है? सी आ रहा है, एक कह रहा है बी आ रहा है, फिर कह रहे हो सी आ रहा है। चलो देखें एक बार। देखो इसको शुरू कैसे करूंगा, इस डायोड को ओपन मान लो, ओपन सर्किट टेस्ट की तरह सोचो ना। अब अगर इस डायोड को ओपन मान लिया तो यहां पे करंट हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो इधर का ना ये पूरा का पूरा सीरीज में आ जाएगा। किस में आ जाएगा? सीरीज में, जिसका मतलब V naught को आप वोल्टेज डिवीजन से निकाल सकते हो 10 into two by total resistance six, twenty by six. मैं ये जानना चाहता हूं बेटा कि यहां पे तो वोल्टेज वी आई है या वी वन जो भी मान लो, और यहां की वोल्टेज मुझे पता करनी है। V, अगर मैं बोलूं V तो V क्या होगा, ये दो और दो के अक्रॉस जो टोटल वोल्टेज होगी यानी चार, तो बीस बटे तीन वोल्ट, ठीक है। अब मैं कहता हूं ये बीस बाय तीन आ गया, तो जो डायोड की वोल्टेज है डायोड की जो वोल्टेज है वो होगी वी आई माइनस वी, उसके एक तरफ वी आई है एक तरफ वी है, V I minus twenty by three. अब मैं कहता हूं कि मेरा डायोड ऑन होगा अगर वी डी पॉजिटिव होगा, यानी वी आई अगर ट्वेंटी बाई थ्री से बड़ा होगा। अगर मेरे बच्चों डायोड ऑन हो गया तो डायोड को शॉर्ट सर्किट कर दोगे। डायोड को अगर शॉर्ट सर्किट कर दोगे ना तो ऐसा सर्किट बन जाएगा। ये वी नॉट है, ठीक है। अब देखो यहां पे वी आई आ गया। तो अब अगर आप ये देखो ये दोनों तो हमेशा ही सीरीज में है, तो आप वोल्टेज डिवीजन लगा सकते हो क्योंकि टोटल वोल्टेज वी आई है इस पॉइंट पे, तो पॉइंट फाइव वी आई ये हो गया। और ऐसे ही डायोड ऑफ कब होगा? डायोड ऑफ होगा when diode voltage is negative, यानी VI less than twenty by three. ऐसे में डायोड ओपन है और ओपन सर्किट वाले केस में तुम वी नॉट पहले ही निकाल चुके हो ट्वेंटी बाई सिक्स, ठीक है। तो ट्वेंटी बाई, देखो अब केस वन, केस वन टेन है, ग्रेटर देन ट्वेंटी बाई थ्री है, तो डायोड ऑन होगा, तो V naught will be point five V I, यानी फाइव आ जाएगा। ये लेस देन ट्वेंटी बाई थ्री है, डायोड ऑफ होगा। डायोड जब ऑफ होगा तो आपने निकाला था वी नॉट ट्वेंटी बाई सिक्स, तो आंसर शुड बी ए, ना बी ना सी। बहुत सारे बच्चे बी दे रहे थे, कोई सी दे रहे थे, आंसर ए आएगा। ए मैं देख पा रहा हूं, स्वाति ने दिया है, साई ने दिया है, अर्जुन ने दिया है, आंसर विल बी ए। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई कैसे करना है। देखो मैं बेसिक से ही कर रहा हूं बेटा, मैं कोई बहुत हाई फाई मेथड नहीं लगा रहा हूं। अब ये करो जरा, ये कह रहा है वी गामा है पॉइंट सेवन, इनपुट वेरी कर रहा है माइनस टेन से टेन, आपको V naught versus V I बनाना है, यानी कि ट्रांसफर कर्व बनाना है। चलो थैंक यू यार, अगर आपको अच्छा लगा जो भी कंटेंट मैंने दिया। अब बनाओ जरा इसको यार, इनपुट जो है वेरी कर रहा है माइनस टेन से ten. Missing previous slide please, ये लो भाई प्रीवियस स्लाइड। अब भाई यहाँ पे यही लिखा है माइनस टेन से टेन है, ऐसा तो कोई क्वेश्चन तुम्हारा छुप नहीं रहा है, माइनस टेन से टेन है। अब सिद्दीकी जी अगर आप पूरा पूरा नोट डाउन कर रहे हो तो, तो ऑब्वियसली ये लेक्चर फास्ट लगेगा, लेकिन जब मैं ये पीडीएफ दे ही दे रहा हूं तो पूरा नोट डाउन करने की जरूरत तो ऐसा सच है नहीं। नहीं दे रहा होता तो हाँ नोट डाउन करने की जरूरत थी। पीडीएफ बेटा कम्युनिटी पे जाती है ना, इस लेक्चर के एंड में मैं बताऊंगा उसका लिंक कहां पे मिलेगा, इस लेक्चर के एंड में बताऊंगा। अभी पहले क्वेश्चन पे ध्यान दो, क्वेश्चन बनने लगेंगे तो सब चीजें सही हैं। करें इसको स्टार्ट करूं बनाना, तो देखो इसको ओपन कर लेता हूं, ओपन सर्किट टेस्ट के तहत ओपन कर लिया। अब भाई देखो इसके एनोड पे वोल्टेज तो है वी आई, कैथोड की चाहिए। अब पता है जब कभी ऐसा हो कि दो वोल्टेज सोर्सेज लगे हुए हैं, आपको किसी नोड का वोल्टेज निकालना है, तो आप पता है सुपर पोजिशन का यूज करते हो। कैसे? पहले आप क्या करो कि इसको ग्राउंड मान लो, ठीक है, ये मैं वी बोल रहा हूं। तब आप वी कैसे लिखोगे, ऊपर है टेन, वोल्टेज डिवीजन लगा दो twenty by twenty plus ten. Sir twenty के अक्रॉस क्यों लिया? क्योंकि ये वोल्टेज मैं ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ले रहा हूं, ग्राउंड नीचे है तो V और ग्राउंड के बीच में कौन सा रेजिस्टेंस है, ट्वेंटी, तो ट्वेंटी के अक्रॉस निकाला। अब आप अगली बार क्या करो, अगली बार आप इसको ग्राउंड कर दो। अब आप देखो V और ग्राउंड के बीच कौन सा रेजिस्टेंस है, टेन है, तो टेन के अक्रॉस निकालो माइनस टेन के कारण, तो माइनस टेन वोल्ट इससे टेन के अक्रॉस निकालनी है, 200 minus hundred is hundred, hundred by thirty is ten by three. ठीक है, ये आ गया। तो ये V मिल गया, समझ में आया? V मिल गया। V खुद ही V नॉट है, V खुद ही आपका V नॉट है। तो मैं कह रहा हूं कि अब अगर डायोड का वोल्टेज चेक करूं तो VI minus V naught, VI minus ten by three. अब डायोड मेरा ऑफ रहेगा बच्चों अगर डायोड का वोल्टेज नेगेटिव आया, सॉरी नेगेटिव नहीं, पॉइंट सेवन से कम आया, क्योंकि पॉइंट सेवन दिया है ना डायोड का कट इन वोल्टेज, तो VI less than ten by three plus point seven, यानी VI less than four point zero three. ठीक है, और डायोड मेरा जब ऑन होगा, जब VD greater than point seven होगा, यानी VI greater than point sorry four point zero three, ऐसी सिचुएशन में आउटपुट क्या आएगा? VI minus point seven. कैसे पता सर? देखो, तब आप डायोड को एक बैटरी से रिप्लेस कर दोगे ऐसे पॉइंट सेवन की, इधर VI है, पॉइंट सेवन का ड्रॉप आ गया तो V naught will be VI minus point seven, समझे? तो जब VI 4.03 से छोटा है तब V naught आ रहा है टेन बाई थ्री, तो आप ये कह सकते हो, इसके ऑप्शन है, हाँ। तो देखो VI पे जो थ्रेशोल्ड है वो 4.03 है, ये रहा, ये ऑप्शन आ गया। देखो VI का जो थ्रेशोल्ड है वो 4.03 है ना, और किसी ऑप्शन में ऐसा नहीं है, ध्यान से देखो VI पे जो लिमिट आ रही है 4.03 की, वो किसी भी ऑप्शन में नहीं दिख रही है। यहां भी 3.33, 3.33, 3.33। कंडीशन ये आ रही है बेटा 4.03 से नीचे डायोड बंद है, और जब डायोड बंद है तो V naught आता है टेन बाई थ्री, तो 4.03 से नीचे आपका डायोड ऑफ है और V naught आ रहा है 3.33, और जब 4.03 के आगे जा रहे हो तो डायोड ऑन हो जा रहा है, तो V naught आ रहा है VI minus point seven, यानी कि स्लोप आ रहा है 1, इस लाइन का स्लोप आ रहा है 1। ठीक है, तो आंसर विल बी सी। अब ये देखो, इसका आउटपुट पूछ रहा है भाई क्लिपर सर्किट का, इस क्लिपर सर्किट का आउटपुट पूछ रहा है भाई, इसका आउटपुट ड्रॉ करो।
बेटा लेक्चर 24 आवर्स तक लाइव रहेगा, फिर प्राइवेट हो जाएगा। अभी पीछे के सभी लेक्चर्स भी पब्लिक हैं कल तक, अभी कल तक कोई भी लेक्चर प्राइवेट नहीं है, तो अगर तुमने पीछे के भी कुछ मिस कर दिया है तुम देख सकते हो, एनालॉग की प्लेलिस्ट में सब कुछ अवेलेबल है अभी, ठीक है। कल जो है यहां तक के लेक्चर आपके सारे प्राइवेट हो जाएंगे आज तक के, तो आपको आज देखना है जो भी है। आया भाई आंसर? देखो आप ना यहां पे ऑब्जर्व करो कि वोल्टेज है इनपुट वोल्टेज माइनस टू है ना, इनपुट वोल्टेज माइनस टू का मतलब इसको दो नीचे शिफ्ट कर दो तो ये तीन तक जाएगा और यहां पे ये माइनस सात तक जाएगा, तो दो नीचे शिफ्ट कर देंगे हम इस टाइप से, ये हो गया। अब इसके आगे ये जो है ना, ये एक हाफ वेव रेक्टिफायर की तरह दिख रहा है। हाफ वेव रेक्टिफायर का मतलब सिर्फ पॉजिटिव साइकिल को पास करेगा, तो सिर्फ इतना रीजन पास हो जाएगा, बाकी की सारी वेवफॉर्म कट जाएगी, ठीक है। मैंने इसको, अ, नॉर्मल मेथड से क्यों नहीं किया, क्योंकि मैंने जो है ना यहां पे ऑब्जर्व कर लिया that this is a half wave rectifier, और हाफ वेव रेक्टिफायर का इनपुट है V in minus two, V in minus two. Sir please keep public, sometime we also need to watch again. बेटा अगर लेक्चर पब्लिक होते ना, अभी इतनी जनता तुम्हें दीप यहां बैठी नहीं दिखती, यहां मुश्किल से 20-25 बच्चे होते। अभी हर लेक्चर को बच्चा इमीडिएट देख रहा है, उसका रीजन है एक डर की वीडियो चला जाएगा, तो इस चक्कर में बच्चों की भी कंसिस्टेंसी बन रही है, ठीक है, वरना बाद में ही रह जाता है। चलो अब देखो ये एक असाइनमेंट अपना रह गया था ओपन सर्किट टेस्ट और शॉर्ट सर्किट टेस्ट का, ये भी मैं करा देता हूं और फिर हम लोग इस लेक्चर को एंड करेंगे। क्या बोला है भाई, आइडियल डायोड्स हैं, जीरो फॉरवर्ड रेजिस्टेंस और ड्रॉप, डी टू का करंट बताना है, डी टू का करंट। आप एक काम कीजिए यहां पे कि पहले शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगा लीजिए, अप्लाई, क्योंकि करंट की बात कर रहा है ना, तो मैं दोनों डायोड को ऑन मान रहा हूं।
तो ये भी ऑन है और ये भी ऑन है। अब यहां पे अगर आपने ग्राउंड माना है तो यहां पे वोल्टेज हो गई टेन, यहां पे भी हो गई टेन, तो यहां पे भी कितनी आ गई टेन, क्योंकि ये डायोड ऑन है ना तो ये शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा। अब देखो इस रेजिस्टेंस के ऊपर भी टेन, नीचे भी टेन, करंट आया जीरो, ठीक है। और यहां केवीएल वॉयलेट हो गया बेटा, क्योंकि यहां पे है एट, डायोड तो दूसरा भी शॉर्ट है, डायोड तो दूसरा भी शॉर्ट है ना, तो केवीएल वॉयलेट हो गया, तो केवीएल वॉयलेटेड। अब क्या करें भाई, अब आपको ओसी टेस्ट लगाना पड़ेगा। ओसी टेस्ट में आप क्या करोगे, आप सभी डायोड्स को ओपन कर दोगे, ठीक है। ये डायोड अपना ओपन हो गया, ये आया देखो एट टेन। इस डायोड का वोल्टेज आप ऐसे लिखोगे वी डी वन, इसका लिखोगे वी डी टू, ये टू हंड्रेड ओम। अब देखो करंट फ्लो करने का तो कोई रास्ता है नहीं, तो करंट तो जीरो रहेगा। अब वी डी वन अगर निकालोगे, देखो यहां पे ग्राउंड है तो यहां पे टेन आएगा, कोई करंट नहीं है तो यहां पे भी टेन आएगा, यहां पे भी टेन है, तो वी डी वन जो हो गया टेन माइनस टेन हो गया जीरो। और वी डी टू जो हुआ यहां पे एट आ गया, वी डी टू जो हुआ टेन माइनस एट आ गया टू। अब आपको क्या पता है बेटा, जिसका वोल्टेज बड़ा आता है आप उसको ऑन कर लेते हो, दूसरे वाले को ऑफ ही रहने देते हो। वोल्टेज डी टू का बड़ा है ना, दो वोल्ट आया है, तो डी वन को अभी ऑफ रहने दो, डी टू को आप ऑन कर लो। इसने डी टू का ही करंट एक्चुअली पूछा भी है। तो अब देखो यहां पे ऐसे करंट फ्लो करने लगेगा, यही करंट डी टू से जा रहा है, तो ten minus eight by two hundred, two by two hundred कितना होगा, वन बाय हंड्रेड, तो पॉइंट जीरो वन एम्पियर। अब चेक करना पड़ेगा भाई डी वन ऑफ है या नहीं है।
वैसे तो हो नहीं सकता ऑन क्योंकि दोनों तो एक साथ ऑन होंगे नहीं, तो यहाँ पे तो 10 है और यहाँ पे वोल्टेज आएगी 10 माइनस टू हंड्रेड आई, यानी कि 8। ठीक है, तो वी डी वन जो आएगा वो नेगेटिव आ जाएगा, वी डी वन आ जाएगा 8 माइनस 10 नेगेटिव, यानी कि रिवर्स बायस। तो आंसर आ गया 0.01, यानी ये सिचुएशन सही है जहाँ पे डी टू ऑन है और डी वन ऑफ है। चेक भी करना पड़ता है भाई, डी टू को ऑन करके खत्म नहीं कर देंगे क्वेश्चन को। अगला देखो, determine V naught and I D two respectively for the two diode circuit with parameter R one five kilo ohm, R two ten kilo ohm, V gamma 0.7, V positive 5 volt, V negative minus five and V one is 4। तो मैं यहां वैल्यूज लिख देता हूं भाई, ये आपका 4 वोल्ट है, ये आपका 5 वोल्ट है, ये आपका माइनस फाइव वोल्ट है, ठीक है, और ये आपका 10 किलो ओम है, ये आपका 5 किलो ओम है। आपसे पूछा है वी नॉट बताना है, वी नॉट कहां पे है, ये रहा, और आई डी टू बताना है, ठीक है। अब बात है कि कौन सा डायोड ऑन कौन सा ऑफ। आप या तो ये कर सकते हो कि भाई शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगा लो, है ना, आप शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगा लो। तो आप दोनों को अगर ऑन करोगे 4, फिर ये 0.7 का ड्रॉप, ठीक है, शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगा रहा हूं मैं। जब भी मुझे पता है वोल्टेज गिवन रहती है ना डायोड की कट इन, तो मुझे शॉर्ट सर्किट टेस्ट ज्यादा कन्वीनियंट लगता है यार। वी नॉट 5 और 5 के। अब देखो ये 4 में से 0.7 सब्ट्रैक्ट हुआ, 3.3 आया, फिर 0.7 ऐड हुआ, 4 आ गया। यहां पे कितना करंट आ गया, 5 माइनस 4 आई अगर लिखूं 5 माइनस 4 बाय पॉइंट, बाय 5, तो 0.2 आ गया। ये पूरा का पूरा 0.2 इधर चला जाएगा। तो इस डायोड में तो कोई दिक्कत नहीं है बेटा डी टू में, क्योंकि करंट एनोड से कैथोड ही जा रहा है, एनोड से कैथोड जा रहा है, मुझे कोई समस्या नहीं है। इधर कितना करंट आएगा, देखो इधर आएगा आई वन बोलता हूं 3.3 माइनस माइनस फाइव बाय टेन, तो 0.83, पॉइंट एट थ्री इधर आ रहा है, पॉइंट टू इधर आ रहा है, तो पॉइंट सिक्स थ्री इधर से आ रहा होगा, केसीएल है ना। इधर से पॉइंट टू आया, इधर से पॉइंट सिक्स थ्री मिलके गया पॉइंट एट थ्री, तो ये भी सही है। इस डायोड में भी करंट एनोड से कैथोड जा रहा है, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, और इसमें भी एनोड से कैथोड जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। यानी ये एजम्पशन सही था जहां दोनों डायोड ऑन थे, तो आंसर आ गया बी। समझे? मैंने शॉर्ट सर्किट टेस्ट लगाया और दोनों ही डायोड एक्चुअली ऑन निकल के आए, तो आंसर विल बी बी। अगला देखो, state of both the diodes, state बतानी है दोनों डायोड की। एक काम करते हैं भाई, कट इन वोल्टेज दे रखा है पॉइंट सिक्स, तो इसको पॉइंट सिक्स ले लो, इसको भी पॉइंट सिक्स ले लो, और बीच का एक वोल्टेज मान लो वी, नोडल लगा लेते हैं, ठीक है। दोनों को ऑन मान रहा हूं मैं। Five minus point six four point four, five point four minus point six four point eight. अब मैं यहां पे क्या कहूंगा, V minus four point eight by twelve plus V by eighteen. सारे करंट आउटगोइंग मानते हैं ना भाई नोडल में, सिक्स। अब एलसीएम क्या आएगा, थर्टी सिक्स ले लो, three V minus fourteen point four, two V plus six V minus ये कितना होगा twenty six point four, eleven V is equal to forty point eight, तो v कितना आ गया eleven three thirty three seventy eight eleven seven seventy seven one nine या थ्री पॉइंट सेवन जीरो नाइन। अब मैं कहता हूं इस डायोड का करंट कितना होगा भाई, I one four point eight minus V by twelve positive आएगा। इस डायोड का करंट कितना होगा भाई, आई टू, सिक्स ओम वाला ही करंट होगा ना, यानी four point four minus V by six, ये भी पॉजिटिव आएगा क्योंकि v छोटा है। तो यानी यहां पे D1 ऑन हो गया क्योंकि करंट पॉजिटिव है, और यहां से D2 भी ऑन हो गया क्योंकि करंट पॉजिटिव है। तो दोनों का करंट पॉजिटिव यानी दोनों डायोड ऑन, बोथ ऑन, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन था भाई, I2 पूछा गया था, डायोड का ऑन स्टेट ड्रॉप दिया था पॉइंट सेवन। एक काम करो आप इसको एज्यूम कर लो ऑन, ठीक है, तो यहां पे पॉइंट सेवन का ड्रॉप आ जाएगा, यहां पे टू, तो यहां पे 1.3 वोल्ट, तो यहां से आई टू कितना आ गया 1.3 बाई सिक्स, तो 0.2, फिर 1 बचा ना, ये आ गया। और यहां पे कितना करंट आएगा भाई, two minus one point three by two, point three five, ठीक है, पॉइंट थ्री फाइव। अब ये जो आई टू आ रहा है ये दो करंट से बना होगा, एक तो डायोड करंट और एक ये पॉइंट थ्री फाइव। तो मैं कहता हूं diode current plus point three five is I two. तो इससे ना डायोड का करंट नेगेटिव आ जाएगा, क्योंकि पॉइंट टू वन सिक्स में से पॉइंट थ्री फाइव घटाओगे तो नेगेटिव आएगा। इसका मतलब diode will be off. Off का मतलब आपको ओपन कर देना है, आपने गलत एज्यूम किया। डायोड को अगर ओपन कर दोगे तो क्या बचेगा, यहां पे बचेगा टू वोल्ट, ये बचेगा टू किलो ओम और ये सिक्स किलो ओम, बस एक सिंपल सा सीरीज सर्किट। तो यहां पे करंट कितना आएगा भाई, टू बाई एट, तो पॉइंट टू फाइव मिली एम्पियर। समझे, यहां पे डायोड ओपन रहेगा। यही आ रहा है point two five milli ampere. Clear हुआ? तो पॉइंट टू वन सिक्स वाला आंसर हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि पॉइंट टू वन सिक्स का मतलब है कि डायोड का करंट नेगेटिव आना, तो डायोड ओपन हो जाएगा। क्लियर हुआ है ना? चल अब ये देखो, ये तुम्हारा आज का असाइनमेंट है, मैं नोट्स अभी अपलोड कर दूंगा, ये असाइनमेंट बना लेना। इसकी मैंने पूरी आंसर कीज भी आपको दी है, बनाओगे आप लोगों को काफी मजा आएगा। थ्योरी क्वेश्चन भी है, न्यूमेरिकल्स भी है, ये पूरी आंसर की दे रखी है, ठीक है। और देखो अगर आपको पीवाईक्यू लगाने हैं डायोड के या ओवरऑल एनालॉग के, तो आप इस लिंक पे जाइएगा बेटा, यहां पे ना मैंने पूरे पीवाईक्यू करा रखे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, इलेक्ट्रिकल और ईसी के फॉर एनालॉग, इस फोल्डर के अंदर मिल जाएगा gate PYQ by A I R one. बेटा एचपीसीएल पे मैं ऑलरेडी सेशन ले चुका हूं ललित, सर्च कर लो kreatryx एचपीसीएल, है ना। हाँ बेटा, सेल एंड की बटरवर्थ सब कवर करेंगे। अब ये देखो, अगर आप unacademy ज्वाइन करते हो, you have two possibilities, plus and iconic, दोनों में ही मिलते हैं टॉप एजुकेटर। और जितना भी हम पढ़ाते हैं बेटा उसका प्रॉपर स्टडी मटेरियल ऐप पे अपलोडेड है, आप कभी भी रीड कर सकते हो। टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है दोनों के अंदर। लेकिन आइकॉनिक में एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या होता है कि कोई बच्चे को अगर नया क्वेश्चन पूछना है, नया डाउट है, तो उसका नया वीडियो सोल्यूशन बना के देते हैं, प्रिंटेड नोट्स उसके घर पे भेजते हैं, वन टू वन मेंटरशिप मिलती है, स्ट्रैटेजी और स्टडी प्लान बनवाया जाता है, और ओपन हाउस में आप बात कर सकते हो जो कि प्लस वाले नहीं कर सकते।
और यहाँ पे आप ये देखें बेटा, जो भी सब्सक्रिप्शन आप चूज करते हो, आपको सब्सक्रिप्शन चूज करना है, आपको ड्यूरेशन चूज करनी है और आपको पेमेंट के टाइम पे कोड लगा देना ANKITESE, जिससे आपको मिलेगा इमीडिएट डिस्काउंट। और अगर आज लेते हो तो 20% मिलेगा। और रिजल्ट्स देख सकते हो बेटा, रिजल्ट्स गजब तरीके के हमने प्रोड्यूस किए हैं। टॉप 10 में 6 रैंक्स हमने निकाली हैं। तो अगर आप देखोगे इस टाइप का रिजल्ट, अगर आप भी चाहते हो, चाहते हो कि नेक्स्ट ईयर आपकी भी फोटो लगी हो, तो आप unacademy ज्वाइन करें यूजिंग कोड ANKITESE। और देखो आपको ना अगर फाइनेंशियल इशू है तो आपको ईएमआई का भी ऑप्शन मिल रहा है, आप ईएमआई पे ले सकते हो, जहां आप अपनी फीस मंथली पे कर सकते हो। यहां बहुत बेसिक पेपर वर्क मिल लगता है, जिसके अंदर आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड देना होता है। अपनी फैमिली में किसी ऐसे मेंबर का दीजिए जो कि सैलरी पे है, क्योंकि बैंक उनको ईएमआई जल्दी देता है। और देखो अभी जैसा मैंने आपको बताया बेटा, 20% ऑफ चल रहा है, आज रात को ये एक्सपायर हो जाएगा। अगर 20% ऑफ पे परचेज करना है तो इमीडिएटली कीजिए यूजिंग कोड ANKITESE, ठीक है। इसके अलावा मेरे बच्चों, अगर आप डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम लेते हो जिसमें आपको बुक्स भेजी जाएंगी, उस पे भी अभी 20% ऑफ है। और अगर कोई प्लस का बच्चा भी बुक अवेल करना चाहता है तो वो एक्स्ट्रा अमाउंट पे करके कर सकता है, उस पे भी 20% ऑफ है, लेकिन ये सिर्फ आज रात तक। और ये लेटेस्ट बैच है बेटा, जिसमें नेटवर्क स्टार्ट हुआ है, पावर सिस्टम भी स्टार्ट हुआ है। मैं सुबह 7 बजे पावर सिस्टम ले रहा हूं और रात को 9 बजे मनीष सर आपका नेटवर्क ले रहे हैं। और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल, जहां आपको सारे लेक्चर्स की डिटेल मिलती रहती है। इसके अलावा ये है मेरी टीम का कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी क्वेरी है आप यहां कॉल कीजिए। अगर आप प्लस या आइकॉनिक यूजर हैं 1 दबाएं, अगर आप यूट्यूब स्टूडेंट हैं तो 2 दबाएं। और देखो यहां का पीडीएफ कहां मिलेगा, ये मिलेगा unacademy ऐप पे। तो आप unacademy ऐप इंस्टॉल करो, होम पेज पे जाना ऐप के, ऐप जो डाउनलोड करोगे उसका होम पेज, उस पे कम्युनिटी में जाइएगा, कम्युनिटी में डिस्कवर पे जाना, डिस्कवर पे आप मेरा नाम से सर्च कर लेंगे तो आपको मेरी कम्युनिटी मिल जाएगी, उस पे आपको सारे पीडीएफ मिलेंगे। कम्युनिटी का लिंक डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में भी गिवन है इस वीडियो के, वरना अगर आपके पास ऐप है तो आप डायरेक्टली कम्युनिटी पे जा सकते हैं। सो थैंक यू एवरीवन, कल हम लोग मिलेंगे, कल clippers को वाइंड अप करेंगे, ठीक है। तो कल आपका ये एप्लीकेशन पूरा हो जाएगा। Let's crack it.